Hey everyone, welcome back billing software using Python. तो ये project fully Python tkinter का यूज करके बनाया हुआ है। तो ये सॉफ्टवेयर का यूज़र इंटरफेस, तो हमारे billing software का यूज़र इंटरफेस इस तरह होगा। तो हमने यहाँ पर कुछ इमेजेस डाली हुई है। देन यहाँ पर लेबल है, यहाँ पर टाइमिंग, करंट टाइमिंग दिखाई दे रहा होगा आपको। देन यहाँ पर कस्टमर डिटेल्स डाल सकते हैं आप यहाँ पर, और यहाँ पे प्रोडक्ट की डिटेल्स, और यहाँ पे प्राइस और क्वांटिटी यहाँ पे दिखाई देगी। देन हम नीचे यहाँ पर बिल काउंटर बनाया हुआ है, तो यहाँ पे दो तीन आपको कैलकुलेशन मिलेंगे, सब टोटल, गवर्नमेंट टैक्स और टोटल। देन यहाँ पर बटन्स भी है, add to cart, generate bill, save bill, print bill, clear और एग्जिट। तो यहाँ पर जो बिल एरिया है, यहाँ पे welcome to CodeWithKiran mini mall. तो ये जो सारी चीज़ें हैं, bill number, customer name, phone number, customer email, ये जो है बाय डिफ़ॉल्ट होंगी। उसके बाद यहाँ पर जो हम डेटा डालेंगे यहाँ पर कस्टमर वाला, तो इसके आगे यहाँ पर जनरेट होगा, और बिल नंबर जो होगा वो रैंडमली जनरेट होगा। और यहाँ पे प्रोडक्ट्स की डिटेल दिखाई दे रही होगी आपको, और यहाँ पे प्रोडक्ट के नाम आएंगे, और यहाँ पे क्वांटिटी दिखाई देगी, और यहाँ पे प्राइस। तो चलिए इसका डेमो करके देखते हैं हम। फर्स्ट अगर मैं यहाँ पे कुछ ना डालूँ डेटा इसके अंदर, एंट्री फील्ड के अंदर, और यहाँ पे ऐड टू कार्ट करो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे वैलिडेशन आ रही है, प्लीज़ इंटर मोबाइल नंबर और सेलेक्ट द प्रोडक्ट। तो यहाँ पर वैलिडेशन भी लगाई हुई है इस सॉफ्टवेयर में, तो इसे ओके कर लो। तो यहाँ पे फर्स्ट हमें मोबाइल नंबर डालना होता है, ऐसे मैं डमी डाल रहा हूँ, ओके। तो यहाँ पर नाम डाल देता हूँ मैं, समीर कर लेता हूँ, समीर। ये कस्टमर नेम और ईमेल नम ईमेल जो है ये रिक्वायर्ड नहीं है, ऐसे मैं डाल रहा हूँ क्योंकि कस्टमर नेम और ईमेल कभी भी रिक्वायर्ड नहीं होता है, मोबाइल नंबर ही पूछा जाता है। तो यहाँ पर product name, select the category. तो इस कैटेगरी में आप देख सकते हैं क्लोथिंग, लाइफस्टाइल, मोबाइल, ये तीन कैटेगरी है। अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक ना करो, आप देख सकते हैं यहाँ पे खाली फील्ड है यहाँ पर, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को कहा जाता है depending combo box, एक दूसरे पर डिपेंडिंग होते हैं। अगर यहाँ पर लिस्ट दी गई है क्लोथिंग, लाइफस्टाइल, मोबाइल, तो ये कैटेगरीज है। अगर मैं यहाँ पे क्लोथिंग क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कैटेगरी आ चुकी है क्लोथिंग की। तो यहाँ पे तीन कैटेगरी दी गई है, सब category pant, T shirt, shirt. तो अगर मैं यहाँ इसमें से अगर यहाँ पर पैंट पर पैंट पर भी क्लिक ना नहीं किया है मैंने, तो इसलिए यहाँ पर देख सकते हो, तो यहाँ पे प्रोडक्ट नेम भी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे होंगे आपको, ठीक है, क्योंकि ये डिपेंडिंग जो combo box होते हैं, आप जहाँ पर यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे इस लिस्ट में से कोई प्रोडक्ट, यहाँ पे सब कैटेगरी, अगर मैं यहाँ पे पैंट पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे इसकी सेलेक्ट, तो इसके रिलेटेड जो भी कैटेगरीज है, जो भी प्रोडक्ट नेम है, यहाँ पे दिखाई देंगे। अगर मैं यहाँ पे लिवीज पर देख सकते हैं, लिवीज मुफ्ती स्पाइकर, अगर मैं यहाँ पे पैंट की जगह सेलेक्ट करूँ टी शर्ट, आप देख सकते हैं Polo, Roadster, Jack and Jones. अगर मैं यहाँ पे पैंट पैंट की टी शर्ट की जगह शर्ट पर क्लिक करो तो ये जो प्रोडक्ट नेम है यहाँ पे चेंज हो जाएंगे, Peter England, Peter England, Louis Philippe, Park Avenue.
तो इस तरह एक combo box डिपेंडिंग है एक दूसरे पर। और इस तरह का project पूरे यूट्यूब पर किसी ने नहीं बनाया हुआ है। मैंने मैं सर्च कर रहा था तो मैंने देखा है कि इस तरह का project कहीं पर नहीं मिला मुझे। तो मुझे लगा कि इस कंसेप्ट को मुझे आपको एक्सप्लेन करना है तो किस project को मैं ले आऊँ आपके पास। तो मुझे billing software बिल्कुल सही लगा इसके लिए तो मैंने यहाँ पे billing software बनाया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे प्रोडक्ट लेंगे फर्स्ट। फर्स्ट मैं प्रोडक्ट लूँगा, लाइफस्टाइल ले लेते हैं। लाइफस्टाइल में बाथ सोप है, देन फेस क्रीम है, हेयर ऑयल है। तो मैं बाथ सोप ले लेता हूँ। तो बाथ सोप में यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट नेम भी है, Lifebuoy, Lux, Santoor, Pear. तो मैं यहाँ पे संतूर सेलेक्ट करो तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्राइस यहाँ पे सेलेक्ट होके आ रही है। अगर यहाँ पे मैं क्वांटिटी चेंज करूँ इसकी टू कर लो तो देख सकते हैं आप। अगर यहाँ पे ऐड टू कार्ट करो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिलिंग एरिया में जो प्रोडक्ट नेम है, प्रोडक्ट नेम, देन इसकी जो क्वांटिटी है टू और इसकी प्राइस यहाँ पे कैलकुलेट होके आई है। और यहाँ पे बिल काउंटर में भी ऑटोमेटिकली यहाँ पे बिल काउंट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह हमने बनाया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पे चेंज करूँ, यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस टू है यानी कि ट्वेंटी है, तो यहाँ पे जो क्वांटिटी ली है टू ली है हमने, तो इसकी दुगना यहाँ पे प्राइस हो चुकी है। तो अगर मैं यहाँ पर प्रोडक्ट चेंज करूँ, प्रोडक्ट कैटेगरी, अगर यहाँ का क्लोथिंग क्लोथिंग में ले लो, देन यहाँ पे पैंट की जगह टी शर्ट लेना है मुझे, और टी शर्ट में तीन कैटेगरीज है, प्रोडक्ट नेम है, तो यहाँ पे पोलो का लेना चाहता हूँ मैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसकी प्राइस चेंज हो चुकी है। और यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो क्वांटिटी है वन आएगी, हमें चेंज करना है तो हम कर, कर सकते हैं यहाँ पर। अगर यहाँ पे ऐड टू कार्ट करो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट जो है, यहाँ पे प्रोडक्ट नेम पोलो आ चुका है, यहाँ पे क्वांटिटी वन और इसकी प्राइस, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ जो भी प्राइस है यहाँ पे कैलकुलेशन हो चुका है। ठीक है, इस तरह हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। अगर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी टी शर्ट की जो प्रोडक्ट नेम है Polo, Roadstar, Jack and Jones, तो इसकी जो कैटेगरीज है यहाँ पे आपको दिखाई देगी प्रोडक्ट नेम। अगर यहाँ पे क्लोथिंग की जगह मैं यहाँ पे सेलेक्ट करो मोबाइल्स, अगर मोबाइल्स पर सेलेक्ट करो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सब कैटेगरी है iPhone, Samsung, Xiaomi, Realme, OnePlus, तो जो उसकी सब कैटेगरी यहाँ पे दिखाई दे रही होगी आपको। देन आईफोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट नेम है, जो प्रोडक्ट नेम यहाँ पे दिखाई देंगे, इसके जो भी लिस्ट में है इसके अंदर यही दिखाई देंगे, अलग नहीं दिखाई देंगे। जो कि आईफोन के रिलेटेड है वही यहाँ पे प्रोडक्ट नेम दिखाई देगा आपको। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं तीन कैटेगरीज है इसके अंदर, यानी कि प्रोडक्ट नेम है आईफोन एक्स, आईफोन 11 और आईफोन 12। अगर मैं यहाँ पे आईफोन 12 पर क्लिक करूँ तो इसकी प्राइस यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो हो जाएगी और क्वांटिटी वन हो जाएगी। अगर मैं यहाँ, यहाँ पर ऐड टू कार्ट करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐड टू कार्ट हो चुका है और जो भी यहाँ पर नाम आ रहा है आईफोन, आईफोन 12 और इसकी क्वांटिटी और जो भी प्राइस है यहाँ पे शो कर रही है। अगर मैं यहाँ पे आईफोन की जगह यहाँ पे मोबाइल सेलेक्ट करूँ फिर से, ओके, अगर यहाँ पे अगर हमें यहाँ पर सैमसंग मोबाइल चाहिए तो यहाँ पर सैमसंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसकी जो प्रोडक्ट नेम है सैमसंग की यहाँ पे दिखाई दे रहे होगे आपको, Samsung M एम सिक्सटीन ओके इसे सेलेक्ट करता हूँ, इसकी प्राइस चेंज हो जाएगी और जो भी क्वांटिटी है यहाँ पे वन हो जाएगी। अगर यहाँ पे ऐड टू कार्ट करो तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो बिलिंग है इसका तो यहाँ पे आपको जनरेट होके आ रहा है। प्रोडक्ट नेम क्वांटिटी और जो प्राइस है यहाँ पे आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो काउंट है, सब टोटल गवर्नमेंट टैक्स और टोटल यहाँ पे काउंट हो रहा है। अगर यहाँ पे इस, यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँ लाइफस्टाइल में कुछ, यहाँ पे बाथ सोप है, तीन कैट सब कैटेगरी है, bath soap, face cream, hair oil. अगर यहाँ पर हेयर ऑयल पर क्लिक करो तो यहाँ पे हेयर ऑयल की अलग सी प्रोडक्ट नेम है यहाँ पे पैरासूट जास्मिन बजाज। अगर मैं बजाज पर क्लिक करो तो यहाँ पे जो प्राइस है थर्टी रुपीज़ और ऑटोमेटिक क्वांटिटी यहाँ पे आपको शो करेगी। अगर मुझे क्वांटिटी चाहिए फाइव तो यहाँ पर आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। देन ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर। तो देख सकते हैं यहाँ पर फाइव जो क्वांटिटी है इसको मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके थर्टी से जो भी प्राइस है यहाँ पे आपको शो करेगी। इस तरह आप कर सकते हैं। देन इसके बाद हमें क्या करना है, इस सारी चीज़ें को जनरेट बिल करना है तो यहाँ पे काउंट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे जनरेट बिल करूँ तो आप देख सकते हैं जो बिलिंग एरिया में है यहाँ पे सब अमाउंट, टैक्स अमाउंट, देन यहाँ पे टोटल अमाउंट, जो सब अमाउंट है और टैक्स अमाउंट है इसका कैलकुलेशन करके प्लस करके जो भी आएगा टोटल अमाउंट पे यहाँ पे जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे टोटल तो आ चुका है। अब हमें इस बिल को सेव भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेव सेव पर क्लिक करना करना है आपको सिर्फ यहाँ पर सेव पर क्लिक। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है do you want to save this bill, yes. तो यहाँ पर बिल हमें सेव करना है, तो आप बैक एंड में सेव भी कर सकते हैं टेक्स्ट फाइल के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे bill number eight eight four three save successfully, okay करेंगे। अगर इस बिल को प्रिंट करना है हमें, ठीक है, जाहिर सी बात है कि हम प्रिंट तो करेंगे क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है billing software है तो हमें प्रिंट करके कस्टमर को देना ही होता है। तो हम यहाँ पे प्रिंट पर क्लिक करेंगे। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ चुका है और जो हमें चीज़ें प्रिंट करनी है आप प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास प्रिंटर नहीं है तो यहाँ पे ये शो कर रहा है। यहाँ पर आप पीडीएफ फॉर्मेट में भी सेव कर सकते हैं इस फाइल को, ठीक है। अगर मैं यहाँ से क्लोज करूँ तो आप देख सकते हैं इसका welcome CodeWithKiran mini mall, then bill number generate होके आया है, customer name Sameer, phone number, customer email, then product की जो भी नाम है यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे आपको, और क्वांटिटी, देन प्राइसेस यहाँ पे टोटल। ओके, तो परफेक्टली यहाँ पे प्रिंट पर भी काम हो चुका है हमारा। तो इसे क्लोज कर लो, शायद यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो चुकी है, इसे सही कर लो, ठीक है। तो हम यहाँ से बिल नंबर जो है हमारा जनरेट होके आया है इसे सर्च भी कर सकते हैं। आपको आप पहले बिल नंबर दिखा दूँ मैं, जो भी कस्टमर का बिल है उस बिल नंबर से यहाँ पे आपको कस्टमर का बिल जनरेट होके आएगा टेक्स्ट फाइल में, ठीक है। हम इस बिल को सर्च भी कर सकते हैं, तो हम सर्च करेंगे फर्स्ट, देख लेते हैं। पहला वाला था मेरा पास टू थ्री सिक्स वन, तो इसे सर्च करके देखते हैं।
Two three six one, okay okay यार, टू थ्री सिक्स वन। अगर यहाँ पर सर्च करो इसे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भी डिटेल्स है इस बिल नंबर की यहाँ पे दिखाई दे रही है। Bill number, customer name, phone number और यहाँ पे ईमेल, जो भी प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स है, क्वांटिटी है इसकी, प्राइस है, आपको यहाँ पे सभी जो चीज़ें हैं यहाँ पे कैलकुलेशन होके दिखाई दे रही होगी, ठीक है। तो इसे हम प्रिंट भी कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं, ऑलरेडी सेव है। तो इस तरह सारी कंसेप्ट है इस project की बनाने की। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाल बटन पर क्लिक करिए, क्योंकि ऐसे ही project मैं बनाता रहता हूँ। तो चलिए हम कुछ project भी देख लेते हैं। मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब चैनल पर, तो चलिए चलते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे project है, बहुत ही अच्छे project है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के साथ बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर Hotel management system project है, नीचे यहाँ पे पूरी प्लेलिस्ट है जो कि मल्टीपल विंडो के साथ बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं, यानी कि सेपरेटली आप प्लेलिस्ट पे एक्सेस कर सकते हैं। आप देख यहाँ पर प्लेलिस्ट है। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही अच्छा project बनाया है कॉलेज स्टूडेंट के लिए, फाइनल ईयर के लिए, advance facial recognise student attendance system project in Python open CV with Tkinter. ये एक project है, बहुत ही अच्छा project है और ये project आप फाइनल ईयर के लिए यूज कर सकते हैं, जो कि अटेंडेंस ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता है। ये project ओपन सीवी का यूज करके मशीन लर्निंग के साथ बनाया हुआ है। आप इसे भी एक्सेस कर सकते हैं। फुल प्लेलिस्ट है, एंड तक मैंने बताया हुआ है, शुरू से लेकर एंड तक आप देख सकते हैं इसे भी। देन यहाँ पर एक है Hotel management system project, ये भी फुल project है मल्टीपल विंडो के साथ। होटल की कंसेप्ट कैसी बनाई जाती है इस पर बताया गया है और ये पूरा project है, आप इसे भी एक्सेस कर सकते हैं। देन यहाँ पे थर्ड project है जो कि है how to make student management system in Python database के साथ है। और यहाँ पे मैंने बताया है कि how to browse, जो आपको इमेजेस चेंज करने होते हैं विंडो पर, आप चेंज कर सकते हैं इसमें। और यहाँ पे बहुत सारे project है जो कि Hospital management system project है, Pharmacy management system है, लाइब्रेरी है, और यहाँ पे Student management system है, और यहाँ पे मेकअप वेदर आप using Python Tkinter GUI, तो आप इसे भी एक्सेस कर सकते हैं। इतने सारे project है। अगर यहाँ पर आप देख सकते हैं और सारे बहुत सारे project हैं। यहाँ पे Alexa का है, स्पीच रिकॉग्नाइज यूजिंग Python है, तो इसे भी एक्सेस कर सकते हैं आप। इतने सारे project है। तो चलिए हम मेन कंसेप्ट पे आते हैं हमारे project पर, billing software पर। तो इस project को बनाने के लिए आपको, इस project को बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको बेसिक Python आनी चाहिए, बस इतना ही आना चाहिए। तो यहाँ पर हमें कुछ सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट भी लगेंगे। आपको Python डाउनलोड करना है, जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा। देन हम ये जो कोड है सारा कोड विजुअल स्टूडियो कोड में लिखने वाले हैं। तो फर्स्ट चलते हैं हम गूगल पर यहाँ पर और यहाँ पे देख लेते हैं। तो आपको फर्स्ट यहाँ पे डाउनलोड करना है Python, जो भी लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है, कोई भी डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पे Python सर्च करने के बाद जो भी डाउनलोड लिंक आएगी यहाँ पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जो भी लेटेस्ट विंडो के लिए है या आप मैक के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। ये होने के बाद हम क्या करेंगे, तो बैक चलते हैं और यहाँ पर आपको डालना है visual studio code, V S code भी डाल सकते हैं। Okay, V S code download, और यहाँ पे सर्च करना है जो भी आपको वी एस कोड मैक के या लिनक्स के लिए या विंडो के लिए चाहिए आप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पे मेरा जो विंडो है तो हमने विंडो के लिए हमने डाउनलोड कर लिया है। आपको यूज़र इंस्टॉलर डाउनलोड करना है 64 बिट या 30 बिट, 32 बिट, जो भी आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम होगी इसके हिसाब से आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। बस हमें इतने ही सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट चाहिए। तो चलिए मेन project के लिए हम काम करते हैं फर्स्ट। तो पहले हम एक फोल्डर बना लेते हैं। तो यहाँ पर फोल्डर बनाऊंगा जी फोल्डर में, जी ड्राइव में। आप कहाँ पर भी फोल्डर बना सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट एन, तो मैं यहाँ पे नाम रख देता हूँ बिलिंग सॉफ्टवेयर नाम से, सॉफ्टवेयर शायद वन कर लेता हूँ, ऑलरेडी है यहाँ पर। तो यहाँ पे बिलिंग सॉफ्टवेयर नाम से यहाँ पर मैंने एक फोल्डर बना लिया है। अगर आपको इमेजेस डालनी हैं तो इसी फोल्डर के अंदर इमेज नाम से एक फोल्डर बना लो आप, control shift, okay, control shift N, और यहाँ पे इमेज नाम से आप फोल्डर बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक फोल्डर बन चुका है इसके अंदर ही, ठीक है। देन हम क्या करेंगे, बैक जाएंगे और जहाँ पर हमारा फोल्डर बना हुआ है इसे राइट क्लिक करेंगे। अगर आपने विजुअल स्टूडियो को, विजुअल स्टूडियो को डाउनलोड कर चुके हैं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा कि open with Visual Studio Code. तो पहले वाला मैं क्लोज कर लो। तो यहाँ पे जो हमने फोल्डर बनाया है इसके राइट क्लिक करना है, ओपन विथ कोड करना है, या आप विजुअल स्टूडियो कोड से भी ओपन कर सकते हैं। तो मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये ओपन हो रहा है। तो फर्स्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगा तो आपको यहाँ पे इस तरह इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा। अगर आपने फर्स्ट टाइम इंस्टॉल किया है तो इस तरह यहाँ पर जो रिसेंट है यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं, ओपन द फोल्डर नाम से यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फाइल पर क्लिक करना है आपको, देन यहाँ पे ओपन फोल्डर पर क्लिक करना है और यहाँ पर फाइल ओपन हो जाती है। जहाँ पर आपने फोल जहाँ पर आपने फोल्डर बनाया हुआ है इस फोल्डर को आपको सर्च करना है, या आपको मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा फोल्डर नेम, तो इस तरह आपको ओपन करना है। तो मैंने ऑलरेडी ओपन कर चुका, तो मैं ये ओपन नहीं करना है, इसे कैंसिल कर लो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिलिंग सॉफ्टवेयर आपके पास यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो इसे वेलकम पेज को हम हटा लेंगे और यहाँ पर आपको जो भी मिल रहा है, यहाँ पे इसके अंदर एक फोल्डर है इमेज नाम से, इसके अंदर हम इमेज डालेंगे बाद में। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा न्यू फाइल और यहाँ पे आपको न्यू फोल्डर क्या बनाना है, आपको न्यू फाइल बनाना है। तो इस पर क्लिक करेंगे, देन जस्ट हम मेन लिख लेते हैं यहाँ पे main dot P Y, okay. तो यहाँ पर हमारी फाइल यहाँ पे बन चुकी है Python फाइल। तो Python के लिए पी वाई लिखा जाता है, ठीक है। आपको बेसिक सीखा है तो Python आपको पता ही होगा कि Python के लिए पी वाई लिखा, उसका एक्सटेंशन पी वाई होता है, ठीक है। तो फर्स्ट हम इंपोर्ट करेंगे यहाँ पर फ्रॉम T K inter, then यहाँ पे इंपोर्ट स्टार एवरीथिंग, जो भी टी के इंटर के अंदर होगा वो यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। टी के इंटर एक पावरफुल जी एप्लीकेशन बनाने के लिए काम आता है, तो हम इससे जी एप्लीकेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर एक from T K inter, okay, then इसके अंदर एक इंपोर्ट टी टी के होता है, ओके, टी टी के, जो कि स्टाइलिश एंट्री फील्ड बनाने के लिए काम आता है, जो कि गूगल जैसे हम एंट्री फील्ड बना सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो हमने ये भी इंपोर्ट कर लिया। मुझे इमेजेस के लिए इंपोर्ट करना है, इमेज डालने के लिए from PIL library, okay, PIL, और इसमें से इंपोर्ट करना है image comma image T K, T capital K. तो इसके लिए आपको पहले क्या करना होता है, आपको इसके लिए लाइब्रेरी इंस्टॉल करना होगा। देन हम यहाँ पर सर्च करेंगे first C M D, C M D में जाना है आपको, जो भी कमांड प्रॉम्प्ट में जाना है। अगर आपने Python इंस्टॉल किया है ऑल इन्वायरमेंट में तो आप कहीं पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं पीपी इंस्टॉल से। तो यहाँ पर ओपन हो चुका है। मुझे इस सिस्टम से छेड़छाड़ नहीं करनी थी, तो यहाँ पे सी एम डी, मुझे सी एम डी सिंपल चाहिए डेस्कटॉप वाली। तो यहाँ पर ओपन हो चुका है। सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पे पिप इंस्टॉल, ओके इंस्टॉल, आपको यहाँ पे लिखना है पीलो और यहाँ पे इंटर मारना है। तो मुझे यहाँ पे ऑलरेडी सेटिस्फाई दिखाई दे रहा है, रिक्वायर्ड ऑलरेडी सेटिस्फाई, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लूँ, कॉपी करके यहाँ पर जाऊँगा, तो इसे कमेंट कर लूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि आपको ये इंस्टॉल करना ही होगा इमेज डालने के लिए। तो यहाँ पे कमेंट कर लो, ओके कमेंट कर लिया। आपको ये इंस्टॉल करना है, ठीक है। देन जो आपको इंपोर्ट करना है यहाँ पे पी लाइब्रेरी से इंपोर्ट करना है, देन इंपोर्ट इसके अंदर से इमेज और इमेज टेक आपको लेना है, ठीक है। हम नीचे आएंगे तो हम यहाँ पर एक क्लास बनाएंगे Python का, ठीक है। क्लास बनाने से क्या होती है, चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाती है हमें हैंडल करने के लिए project. तो यहाँ पे बिल जस्ट क्लास का नाम, फर्स्ट कैप फर्स्ट जो लेटर होता है कैपिटल लिखना होता है, ऐप, देन इसके अंदर ओके। तो हमें क्या करना है, एक क्लास होने के बाद हमें एक कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करना होता है। तो सिंपल आपको कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करने के लिए डिफाइन, और यहाँ पे इनिट फंक्शन से हम कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करते हैं। तो इसे हटा लो, कई बार बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है सुपर क्लास भी। देन यहाँ पे फर्स्ट हमें आर्गूमेंट देना होता है सेल्फ, देन कॉमा करना है, जो आपको विंडो का नाम रखना है यहाँ पे इसके अंदर देना होता है, जो भी आपको रखना है, रूट, मास्टर, कई जगह लिखा जाता है मास्टर, रूट, देन विंडो, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। देन हमें सिंपल रूट को इनिशियलाइज करना है, self dot root equals to यहाँ पे रूट को इनिशियलाइज कर सकते हैं इस तरह, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें अगर यहाँ पर विंडो की नाम देना है, विंडो का नाम, ठीक है, टाइटल देना है तो आप दे सकते हैं सेल्फ डॉट किसका देना है, रूट का। तो विंडो का जो नाम है हमारा रूट है, ठीक है। तो यहाँ पे डॉट करना है आपको, टाइटल करना है और यहाँ पे टाइटल लिखना है। तो टाइटल के अंदर कुछ भी लिख सकते हैं जो आपकी मर्जी है। बिलिंग सॉफ्टवेयर रख देता हूँ मैं, ओके ओके। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर आएगा, बिलिंग सॉफ्टवेयर। तो इसके ऊपर मुझे ज्योमेट्री बनानी थी। ज्योमेट्री ये चीज़ होती है कि हमारी विंडो कितनी वीट और साइज की हो। आप देख सकते हैं जो अपनी विजुअल स्टूडियो कोड की है पूरे विंडो पर समाई गई है। तो इस तरह आप बना सकते हैं। ओके, सेल्फ डॉट रूट की विंडो की साइज देनी हमें। तो इसके अंदर ज्योमेट्री लिखना है आपको, ज्योमेट्री, और यहाँ पे इसके अंदर आपको ज्योमेट्री देनी है। आपके हिसाब से दे सकते हैं, आपकी विंडो जितनी है कंप्यूटर या लैपटॉप की। कई बार मुझे बहुत सारे मेल आते हैं कि हमारी विंडो बड़ी या छोटी हो रही है, तो आप देख लीजिए कि आपकी विंडो कितनी बड़ी या छोटी है। तो इससे हिसाब के हिसाब के अनुसार आप देख सकते हैं विंडो की वीट और हाइट। तो मैं देता हूँ one five three zero, then X लिखना है, यहाँ पर एक्स लिखना है, देन इसकी जो हाइट है आपको हाइट देनी है। तो हाइट आपकी आपके हिसाब से दे सकते हैं, एट हंड्रेड कर लेता। अब इसके बाद की जो पॉइंट देनी है हमें, हमारी विंडो एक्स एक्सेस हुआ है एक्सेस से कहाँ से स्टार्ट हो, इस कॉर्नर से हो तो जीरो हो एक्स एक्सेस, और वाई एक्सेस भी हमें जीरो होना चाहिए, तो यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। देन हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे और इसको मेन लूप से क्लोज करेंगे। सिंपल आपको मेन लिखना है और यहाँ पे इस तरह आपको दिखाई दे रहा होगा। अगर यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली ये चीज़ें नहीं आ रही है तो आप मैन्युअली टाइप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसे हटा लेंगे हम, और इसके बाद मुझे क्या करना था, इसके बाद आपको रूट लिखना है। आपको यहाँ पर भी कई लोग स्टूडेंट गलतियाँ करते हैं, आपको सही से टी और कैपिटल यानी कि टी कैपिटल के लिखना है, पैरेंथेसिस लगाने हैं, देन इंटर लगाना है। आपको इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है, ऑब्जेक्ट का नाम कुछ भी रख सकते हैं। देन जो क्लास का नाम है यहाँ पर क्लास का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपको सजेस्ट भी करता जाएगा, और यहाँ पे क्लास का नाम लिखना है। इसके अंदर आपको रूट पास करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको रूट पास करना है, ठीक है। यहाँ पर भी मैंने देखा है कि कई स्टूडेंट मुझे मेल करते हैं कि यहाँ पर हमारी यहाँ पर एरर शो करा है सर, आप देख लीजिए। तो आपको ये सही से लिखना है। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे रूट लिखना है, then dot main loop. Main loop क्या करता है, जब तक हम क्लोज नहीं करेंगे विंडो को तब तक ये मेन लूप बना रह, बना रहता है हमारे विंडो में, ठीक है। आपको यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाने हैं। आपको ये सही से आपको देखना है कि ये चीज़ें किस तरह हम लिख रहे हैं, और यहाँ पे आपको मैन्युअली टाइप करना पड़े, अगर आपको ऑटोमेटिकली सजेस्ट नहीं कर रहा है, मैन्युअली टाइप करना पड़े तो यहाँ पर ध्यान ध्यान देना है। अगर यहाँ पे स्पेस आएगा तो यहाँ पे कई बार एरर भी शो करता है, तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं हमारी विंडो बनी या नहीं।
परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं हमारी विंडो बन चुकी है, पूरे विंडो पर समा गई, समाई गई है। और यहाँ पे जो नाम है हमारे विंडो का, टाइटल है बिलिंग सॉफ्टवेयर, यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, तो इसे क्लोज करेंगे हम। मुझे इसे भी क्लोज करना था, इसका कोई काम नहीं है, और इसे हटा लो। ठीक है, तो यहाँ पे डायरेक्टली आप यहाँ पर यहाँ से भी रन कर सकते हैं। आपको लिखना है Python, जो भी नाम है आपका फाइल का नाम मेन, और यहाँ पे ध्यान रखना है आपको जो इमेज फाइल बनाई बनाई है आपने, इमेज के अंदर ना डाले इस मेन को, बाहर होना चाहिए। कई बार कुछ स्टूडेंट इसी इमेज के अंदर ही इस फाइल को बना लेते हैं और इसमें दिक्कत आ जाती है। ठीक है, देन आपको क्या करना है, सिंपल आपको मेन लिखना है, डॉट पी वाई लिखना है। आप देख सकते हैं जो भी इसका फाइल का नाम है, हमने ऑलरेडी यहाँ पे जी फोल्डर में आ चुके हैं और बिलिंग सॉफ्टवेयर वन में आ चुके हैं, क्योंकि ये जो हम फोल्डर ओपन करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली हो जाता है। सिर्फ आपको इसके अंदर की जो फाइल है आपको रन करना होता है, तो आपको सिर्फ Python main dot P Y करना होता है और इंटर दबाना होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से भी हम रन कर सकते हैं। ओके परफेक्ट, तो इसे क्लोज कर लो। तो मुझे फर्स्ट इमेजेस डालने हैं ऊपर वाले, तो मैं यहाँ पे रेफरेंस ले लेता हूँ। तो यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ एक इमेज को, क्योंकि मुझे रेफरेंस लेना है पिछले वाले project का। ओके, तो इसका हम रेफरेंस लेंगे। अगर मैं यहाँ पे मुझे इमेजेस मुझे डालने होंगे तो इसके अंदर के जो इमेजेस चाहिए मुझे, तो मैं सारे इमेजेस को सेलेक्ट करूँगा और कॉपी करके जिस फोल्डर में हमें डालनी है हमारे फोल्डर में लेके जाएंगे, बिलिंग सॉफ्टवेयर में, बिलिंग सॉफ्टवेयर सेलेक्ट, और जहाँ पर हमने ओके तो ये नहीं है, तो यहाँ पे बिलिंग सॉफ्टवेयर वन में जाएंगे, इमेजेस में जाएंगे, जो सारी इमेजेस है इसके अंदर डाल देंगे। ओके, तो इसके अंदर सारे इमेजेस आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो हमने इमेजेस डाल चुके हैं। तो इन सारे इमेजेस के मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। तो चलिए फर्स्ट हम देख लेते हैं हमें क्या करना है। तो यहाँ पर हमें इमेज डालना है वन टू थ्री। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, आपको इमेजेस डालनी है तो डालिए, या आपको नहीं डालनी है तो ठीक है। ठीक है, तो हम फर्स्ट डालेंगे यहाँ पे वन टू थ्री इमेजेस। तो चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इमेजेस फोल्डर में सारे इमेजेस आ चुके हैं। इसे क्लोज कर लो मैं। ठीक है, हमारी फाइल है यहाँ पे मेन डॉट पी वाई। तो हम सिंपल हमें इमेजेस डालनी है, तो चल फर्स्ट हम यहाँ पर क्रिएट करेंगे एक वेरिएबल इमेज नाम से। देन आपको सिंपल क्या करना है, इमेज जो ऊपर आपने इमेज लिखा था कैपिटल वाला इमेज, डॉट करना है, ओपन करना है इमेज को जहाँ पर आपकी इमेजेस है। तो हमारी इमेजेस इसी फोल्डर के अंदर है। सिंपल आपको क्या करना है, डबल कोट के अंदर जो फोल्डर का नाम है इमेज लिखना है, देन स्लैश लगाना है, जो भी इमेज का नाम है यहाँ पे लिखना है। तो मैं बी वन लिख लेता हूँ, बी वन डॉट उसका एक्सटेंशन जे पी जी। ओके, तो इस इमेज का नाम और एक्सटेंशन लिखना है। ओके, देन हमें क्या करना है, सिंपल इस इमेज हमें पता नहीं कि इमेज ये छोटी या बड़ी है तो हम इस इमेज को रिसाइज करेंगे फर्स्ट। रिसाइज के लिए आपको सिंपल यहाँ पे लिखना है इमेज, जो ऊपर आपने लिखा था वही लिखना है। देन यहाँ पर जो ऊपर लिखा था इमेज लिखना है, डॉट करना है, डॉट के बाद रिसाइज लिखना है। यहाँ पे रिसाइज के अंदर आपको विड्थ और हाइट देनी होती है, रिसाइज जितनी करनी है आपको, ठीक है। तो मुझे हाइट दे देता हूँ मैं, विड्थ दे देता हूँ, ओके। फर्स्ट विड्थ देनी होती है, देन मुझे हाइट देनी होती है 130। देन इसके बाद आपको क्या करना है, कॉमा लगाना है और यहाँ पे लिखना है इमेज। तो यहाँ पे I M G capital, I capital dot करना है। इसके अंदर एक फंक्शन होता है एंटीलाइज नाम से। ये एंटीलाइज फंक्शन क्या करता है, यहाँ पे कोट से आपको क्लोज करना है एंटीलाइज को, ओके। क्लोज करने के बाद ये एंटीलाइज फंक्शन जो काम करता है, हाई लेवल इमेज को लो लो लेवल इमेज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, इसका काम होता है। देन हमें यूज करना है यहाँ पे सेल्फ, क्योंकि यहाँ पे आप कहीं पर भी यूज कर सकते हैं, सेल्फ लगाने से क्लास वेरिएबल बन जाता है ये, ठीक है। तो सेल्फ डॉट फोटो, यहाँ पे फोटो I M G कर देता, फोटो I M G. Then यहाँ पे काम आता है क्या, इमेज टीके का काम आता है। इमेज टीके की मदद से हम क्या करते हैं, फोटो इमेज में कन्वर्ट कर देते हैं। तो आपको लिखना है इमेज टीके जो आपने ऊपर इंपोर्ट किया है, डॉट, इसके अंदर एक फंक्शन होता है फोटो इमेज नाम से। ये जो पी कैपिटल है यहाँ पर आई कैपिटल है एक, ओके, इनबिल्ट फंक्शन होते हैं ये। इसके अंदर सिंपल आपने जो इमेज बनाई है ऊपर, तो इस इमेज को पास करना है, इस इमेज को, ठीक है। देन मुझे क्या करना है, इस इमेज को लेबल की मदद से विंडो पर शो कराना है। अब हमें मिल गई इमेज जो भी हमें क्रॉप कर, करनी थी, इसकी विड्थ और हाइट सेट करनी थी, तो इसके अंदर अंदर आ चुके हैं सेल्फ फोटो इमेज के अंदर, ठीक है। तो इस इमेज को हमें लेबल की मदद से विंडो पर शो कराना है। फर्स्ट हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो आप कुछ भी नाम रख सकते हैं, ठीक है। लेबल वन, ओके, मैं लेबल इमेज कर देता हूँ, इमेज। देन यहाँ पर आपको क्या करना है, लेबल लिखना है, लेबल एल कैपिटल लेबल का। इस लेबल के अंदर आपको क्या करना है, सेल्फ डॉट, कहाँ पर आपको विंडो पर शो करानी है, सेल्फ डॉट रूट पर कॉमा लगाना है। यहाँ पर लिखना है आपको image small I M G, okay, small लिखना है आई। ये ध्यान रखना है, यहाँ पर कई बार गलती कर जाते हैं कई student. Self dot photo image, ये फोटो इमेज, ठीक है, आपको यहाँ पे शो कराना है। अब बात आती है इस जो लेबल है हमें विंडो पर शो कराना है, तो इस लेबल को हमें क्या करना है, लेबल इमेज डॉट आपको क्या करना है, प्लेस। देन इसके अंदर आपको एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस देनी होती है, एक्स एक्सेस जीरो और वाई एक्सेस भी जीरो चाहिए मुझे। तो इसके अंदर विड्थ और हाइट देनी है, सेम देनी है यहाँ पर जो आपने दिए है। अगर आपने सेम नहीं दी तो क्या होगा वो भी बताऊंगा मैं। विड्थ, तो विड्थ 500 फर्स्ट हम सेम करेंगे, ओके, विड्थ करनी है 500 और यहाँ पे हाइट देनी है आपको हाइट कितनी, 130। ओके, अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल एस करो और यहाँ से रन करके देखते हैं हम, तो रन हो चुका है। आप देख सकते हैं जो लेबल है हमारा उसी लेबल में यहाँ पे जो इमेज है हमारी यहाँ पे परफेक्टली सेट हो चुके हैं, ठीक है। अगर हमने यहाँ पर कम दिया, ओके, तो इसकी साइज़ मैं चार फोर हंड्रेड कर लेता और कंट्रोल एस और इसे रन कर लो, तो आप देख सकते हैं हमने तो क्रॉप कर लिया था कितना 500 से, मगर जब हमने लेबल कम कर लिया तो इस लेबल में जो समाना है 400 में, इसी लेबल में समा चुकी है ये इमेज, ठीक है। तो इस तरह हो जाती है कभी-कभी, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। जितनी आपकी इमेज ने जगह ली है उसके इमेज के अनुसार ही इसकी साइज़ देनी है आपको, जो लेबल की देनी है। ओके, ठीक, कंट्रोल एस। तो हमें क्या करना है, जो हमें तीन इमेजेस डालने हैं तो इसे कॉपी कर लो और इसके नीचे जाएंगे पेस्ट, इसके नीचे जाएंगे पेस्ट। तो इसको यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, तो मैं इसे कमेंट कर लेता हूँ फर्स्ट इमेज वन, और इससे मैं कॉपी करके नीचे डालूँगा इसके आगे, और यहाँ पर भी पेस्ट इसे सही से लगा लो, और यहाँ पर लगा दो टू, और मुझे इसके नीचे यहाँ पर ये थर्ड इमेज, ओके, यहाँ पे थर्ड। तो मुझे क्या करना था, यहाँ पर आपको एक ध्यान रखना है, इस वेरिएबल के नाम जो है ऊपर के सेम है, ओके, तो इनके नाम चेंज करने होंगे, नहीं तो एक ही इमेज पर सारे इमेज शो करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चेंज करना है, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, जहाँ पर जहाँ पर है, तो यहाँ पर वन कर लेता हूँ मैं, और यहाँ पर भी चेंज करना है सेल्फ इमेज वन, तो यहाँ पर वन कर लेता हूँ, ओके, तो यहाँ पर करना था और यहाँ पर करना था वन, ओके। तो यहाँ पर भी आपको लेबल का नाम भी चेंज करना है, तो लेबल इमेज वन कर लेता हूँ मैं, वन, ओके। तो इसी तरह मुझे यहाँ पर भी चेंज करना है, तो यहाँ पर टू कर लेता हूँ, और यहाँ पर ऑल्ट दबा के सेलेक्ट कर सकते हैं मल्टीपल कर्सर के साथ, यहाँ पर और यहाँ पर एक, यहाँ पर एक और यहाँ पर एक है, ओके। यहाँ पर टू नंबर की इमेज है ये। तो यहाँ पर एक काम करना है हमें, जो इमेज फर्स्ट है इसकी विड्थ देखिए, जो एक्स एक्सिस से जीरो से स्टार्ट हुई, मगर इसकी विड्थ जो है यहाँ पे 500 है, इसके आगे से स्टार्ट होनी चाहिए सेकंड इमेज, तो इसकी 500 से स्टार्ट होनी चाहिए। देन सेकंड जो है हमारी थर्ड जो इमेज है यहाँ पर, इसकी जो विड्थ है दोनों को कैलकुलेशन करेंगे हम, इस विड्थ के और इस विड्थ को, तो 1000 हो जाती है इसके, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट हो, ओके। तो इनकी इमेजेस हमें चेंज करनी है, तो यहाँ पे मुझे गर्ल्स की डालनी थी, गर्ल्स, और यहाँ पर मुझे डालना है इमेज का नाम, यहाँ पे देख लेता हूँ गर्ल, गर्ल्स, ओके, शायद गर्ल वन था, कंट्रोल एस करूँगा और इसे रन करके देखते हैं हम।
ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेजेस आ चुके हैं, सारे इमेजेस आ चुके हैं, परफेक्टली यहाँ पे शो हो रही है। ओके, तो फर्स्ट इमेज 500 विड्थ थी, सेकंड इमेज इसी से स्टार्ट हुई और यहाँ से आ चुकी है, और थर्ड इमेज यहाँ पे 1000 दोनों का कैलकुलेशन होके ये थर्ड इमेज हमने डाला हुआ है। ठीक है, तो थोड़ी सी इसकी विड्थ बढ़नी चाहिए, तो मैं यहाँ पे 30, ओके, तो यहाँ पर हमें विड्थ चाहिए, तो मैं 520 कर लेता और यहाँ पे कंट्रोल एस और यहाँ से रन। ओके परफेक्ट, तो अब हो चुका है, परफेक्टली बन चुका है। अब मुझे चाहिए यहाँ पर आपको यहाँ पर इमेज दिखाऊं, अगर हम यहाँ पर इमेज देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पे एक लेबल है billing software यूजिंग Python नाम से। ठीक है, इस तरह हमें लेबल बनाना है, लेबल टाइटल। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड में और यहाँ पर इसके नीचे मुझे यहाँ पे लेबल टाइटल बनाना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लेबल बनाएंगे, तो यहाँ पे लेबल का नाम रख देता हूँ मैं, लेबल टाइटल। ओके, देन इसके अंदर हमें लेबल लिखना है, एल कैपिटल लेबल का। इसके अंदर हमें लेबल कहाँ पे बनाना है, ठीक है, तो लेबल मुझे सेल्फ डॉट रूट के अंदर बनाना है। ओके, देन इसकी टेक्स्ट देनी है हमें लेबल की, तो यहाँ पे टेक्स्ट देंगे हम, तो टेक्स्ट देना है मुझे billing software, okay software using Python, okay यहाँ पे using, okay using Python. Then इसकी फॉन्ट भी दे सकते हैं हम यहाँ पर, तो फॉन्ट फैमिली देंगे यहाँ पर, यहाँ पे फॉन्ट फैमिली में यहाँ पे आप फॉन्ट का नाम दे सकते हैं कुछ भी आपको जो पता है। टाइम्स न्यू रोमन देता हूँ मैं, रोमन। ओके, देन इसकी फॉन्ट की साइज़ कितनी होनी चाहिए, तो साइज़ दे सकते हैं यहाँ पे 35 कर लेता हूँ। देन इससे मैं हटा लो, यहाँ पे आपको सही से दिखेगा। ओके, और यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी स्टाइल देनी है आप स्टाइल भी दे सकते हैं, बोल्ड जैसे, बोल्ड इटैलिक। ओके, तो मैं बोल्ड दे रहा हूँ, और इस फॉन्ट का मैं फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर भी दे सकता हूँ, तो मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ वाइट। ओके वाइट, तो यहाँ पे सही से लिखना है वाइट। देन इसका फोरग्राउंड कलर देना है मुझे, फोरग्राउंड कलर मुझे रेड करना है। ओके के तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी गलती की है और इसे हटा लो और यहाँ पे डबल कोट। ओके परफेक्ट। अब मुझे क्या करना है, इस लेबल को मुझे विंडो पर शो कराना है। सिंपल आपको वही लिखना है, लेबल जो आपने लिखा था, label title. Okay, label title dot place करना। कई जगह क्या होता है, यहाँ पे पैक भी किया जाता है, मगर पैक में ये दिक्कत होती है कि कई स्टूडेंट समझ नहीं पाते कि किस तरह पैक हो रहा है। तो मैं इस, मैं समझता हूँ कि आपको प्लेस आना चाहिए। अगर आपने प्लेस करना सीख लिया तो आपको सारी चीज़ें आ जाएगी, मैं मानता हूँ। ठीक है, तो आपको एक्स एक्सेस लिखना है यहाँ पे, जीरो से स्टार्ट होना चाहिए। ओके, विंडो के जीरो से स्टार्ट होना चाहिए। देन वाई एक्सेस जो है, तो ओके वाई एक्सेस जो है, ये जो इमेज है हमारी, इसके नीचे आना चाहिए, 130 से नीचे। ओके, यानी कि 130 से स्टार्ट होना चाहिए, 130। देन इसकी वीट और हाइट हम सेट कर सकते हैं। अब मुझे वीट यहाँ पे सेट करना है, इसके पूरे विंडो की जो साइज़ है वीथ है, उतनी होनी चाहिए one five thirty okay then इसकी जो हाइट है, मुझे हाइट चाहिए, यहाँ पे हाइट भी सेट कर सकते हैं इसकी। तो हाइट अपनी मर्ज़ी से आप सेट कर सकते हैं फोर्टी फाइव कर लेता हूँ और यहाँ पे कंट्रोल एस करके हम रन करके देखते हैं। ओके तो यहाँ पे ऑलरेडी रन हुआ चुका है और इसे क्लोज कर लो। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिलिंग जो सॉफ्टवेयर यूजिंग Python है, ये लेवल आ चुका है और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वाइट देख सकते हैं और फोरग्राउंड कलर जो है रेड है, ठीक है। तो परफेक्टली हमने बना लिया है जो हमें टाइटल चाहिए था। अब मुझे क्या चाहिए, यहाँ पर मैं डेमो के लिए जो इमेज ओपन की थी यहाँ पे दिखाओ। तो मुझे एक यहाँ पर एक मैंने अंदर इसके अंदर एक फ्रेम बनाया है। इस फ्रेम के अंदर जो चीज़ें हमने डाली है, यहाँ पर एक फ्रेम डाला, यहाँ पर फ्रेम डाला, तो ये चीज़ें डालनी है, ठीक है। तो हम ये करेंगे, इसे हटा लो और यहाँ पर जाएंगे विजुअल स्टूडियो कोड में। तो मुझे फर्स्ट क्या करना है, एक फ्रेम बनाना है जो कि मेन फ्रेम हो, उसके अंदर हमें एक फ्रेम क्या करता है, एक कंटेनर के कंटेनर की तरह काम करता है, इसके अंदर हम कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो मेन फ्रेम नाम से एक फ्रेम बनाऊंगा मैं, मेन, ओके ओके, तो मैंने क्या कर लिया, इसे हटा लो। तो मैंने ऊपर कुछ, ओके, तो यहाँ पे मेन फ्रेम, तो मेन फ्रेम के अंदर मैं क्या करूँगा, एक फ्रेम बनाऊंगा। फ्रेम बनाने के लिए यप कैपिटल और फ्रेम, और फ्रेम किसके अंदर बनाना है, सेल्फ डॉट रूट के अंदर। ओके, देन मुझे इस फ्रेम की बॉर्डर भी सेट करनी है। ओके, बॉर्डर सेट करनी है या नहीं आपको, आपके, आपकी मर्जी, क्योंकि बॉर्डर सेट करने से हमें पता चलता है कि फ्रेम दिख, दिखती है कैसी दिखती है, ठीक है। कई बार उसी विंडो पर समा जाती है, तो आपको बॉर्डर लिखनी है यहाँ पर। देन बॉर्डर स्टाइल देनी है हमें रिलीफ। रिलीफ में यहाँ पे बहुत सारे स्टाइल होते हैं, तो यहाँ पे ग्रो दे देता हूँ मैं, यहाँ पे G capital grow, okay, sunken grow या राइज, बहुत सारे बहुत तरह के यहाँ पे स्टाइल होते हैं बॉर्डर के। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, इसका बैकग्राउंड कलर भी देना है मुझे। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर यहाँ पर वाइट कर लेता हूँ। ओके, तो हमें दिखे वाइट कलर में। और मुझे क्या करना है, इस मेन विंडो को, मेन फ्रेम को, ओके, मेन फ्रेम को प्लेस करना है। फ्रेम किसके नीचे करना है, इस बिलिंग जो हमने लेबल बनाया है इसके नीचे करना है। एक्स एक्सेस तो जीरो से स्टार्ट होगा, मगर जो वाई एक्सेस है इसके नीचे आना चाहिए। अब हम इन दोनों को कैलकुलेट करें, जो हमने ऊपर वाली विंडो है और यहाँ पे जो इसकी हाइट है, तो आप देख सकते हैं कितनी होती है, यानी कि one twenty, one seventy five I think. Okay, तो यहाँ पे 175 से नीचे आना चाहिए, ठीक है, इस लेबल के नीचे आना चाहिए, लेबल टाइटल की। अब मुझे इसकी वीट और हाइट सेट करनी है इस फ्रेम की।
तो वीट पूरे विंडो के नीचे जो जगह रह गई है उसमें मैं समा जाऊँ इसके अंदर, ठीक है। तो वीट तो सेम होगी जितनी विंडो की है, ओके। तो हाइट मुझे चाहिए, तो हाइट मैं देख यहाँ पे हाइट कर लेता हूँ, सिक्स ट्वेंटी कर लेता हूँ, कंट्रोल एस करूँगा और यहाँ से रन करके देखते हैं। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं जहाँ पर हमने फ्रेम डाला था अपने, आप दे यहाँ पर बड़ा कर, तो यहाँ पे देखिए इसका बॉर्डर भी आ चुका है और ये परफेक्ट ही दिख रही है, ठीक है। तो इसलिए हमने वाइट कलर किया था जो कि हमें दिखे। ओके, तो इसके अंदर जो भी चीज़ें डालनी है हम इसके अंदर डालेंगे, क्योंकि आसान आसान हो जाती है किसी कंटेनर में हमें डालने के लिए चीज़ें, ठीक है। तो हमें पता है कि इस फ्रेम के अंदर डालना है, तो हम इसे हटा लें और यहाँ पे नीचे हम क्या करेंगे, एक फ्रेम बनाना है हमें। कैसा बनाना है तो यहाँ पे दिखाओ आपको। तो यहाँ पे फ्रेम कस्टमर जैसा फ्रेम बनाना है इस कस्टमर के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट हम एक छोटा सा फ्रेम बना लेते हैं, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर। तो यहाँ पे फ्रेम बनाने के लिए हमें लेबल फ्रेम बनाना है। लेबल फ्रेम में एक चेंजेस होता है कि आप लेबल का, तो यहाँ पे आपको कस्टमर फ्रेम, ठीक है, कस्टमर लेबल फ्रेम कर देता हूँ और यहाँ पे कमेंट करूँगा मैं नीचे। तो कस्टमर लेबल फ्रेम के लिए कस्ट, तो यहाँ पे फ्रेम कर लूँ मैं। इसके अंदर मुझे क्या करना है, लेबल फ्रेम, एल कैपिटल और F capital, label frame already होता है इसके अंदर। तो लेबल फ्रेम की मदद से आप क्या कर सकते हैं, उसका जो टेक्स्ट दे सकते हैं, आप लेबल फ्रेम का टेक्स्ट दे सकते हैं, ठीक है। फ्रेम में और लेबल फ्रेम में इतना ही डिफरेंट है कि लेबल फ्रेम में आप क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट दे सकते हैं फ्रेम का। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस फ्रेम को आपको किसके अंदर बनाना है, मेन फ्रेम के अंदर, रूट के अंदर नहीं बनाना है, मेन फ्रेम के अंदर। यहाँ पे लिखना है मेन फ्रेम, आपको सजेस्ट भी करता जाएगा। देन आपको इसकी टेक्स्ट दे सकते हैं। आप टेक्स्ट देने के लिए आपको क्या करेंगे, यहाँ पर कस्टमर, ओके, तो इस तरह आप टेक्स्ट दे सकते हैं। और यहाँ से आप फॉन्ट को कॉपी करके इसकी फॉन्ट साइज यानी कि फॉन्ट कलर या फॉन्ट्स की स्टाइल दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह करेंगे हम कंट्रोल कॉपी, ओके। और यहाँ पर आपको इसकी जो वीट साइज़ है, आपको साइज़ कम रखनी है। और यहाँ पे जो वाइट है, background colour white, background colour तो नहीं, ओके, बैकग्राउंड कलर चाहिए मुझे। और यहाँ पे फोरग्राउंड कलर रेड, ओके। अब मुझे क्या करना है, इस लेबल फ्रेम को कस्टमर लेबल फ्रेम और डॉट इसको प्लेस करना है मुझे, ओके, प्लेस करना है किसके अंदर, इसके ही अंदर करना है, यानी कि मेन फ्रेम के अंदर। तो एक्स एक्सिस जो है मुझे एक्स एक्सिस जीरो से यानी कि थोड़ा सा इससे डिफरेंट हो जाए, टेन से यहाँ पे डिस्टेंस आ जाए। और यहाँ पे वाई एक्सिस जो है, जो मुझे चाहिए फाइव से, यानी कि ऊपर से इसके थोड़ा सा नीचे आ जाए फाइव, ओके। ध्यान रखिए हमें सेल्फ डॉट रूट पर नहीं बना रहे, इसलिए हम वाई जो है फिर से स्टार्ट कर रहे हैं मेन फ्रेम के अंदर, ठीक है। और इसकी वीट और हाइट हम सेट करेंगे और यहाँ पे वीट देंगे हम, वीट आपकी मर्जी से आप दे सकते हैं। थ्री फिफ्टी कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे हाइट हाइट में कर लेता हूँ वन फोर्टी और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे और रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे जो फ्रेम चाहिए हमें लेबल फ्रेम यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है, परफेक्ट। तो इसे हटा लो मैं। देन मुझे क्या कर चाहिए, इसके अंदर मुझे यहाँ पर क्लिक करो तो आप देख सकते हैं mobile number, customer name, email, तो इतनी चीज़ें चाहिए मुझे, तो मैं इसे बना लो। तो यहाँ पर ओके, इसके अंदर ही बना लेता हूँ मैं। तो यहाँ पर मुझे फर्स्ट चाहिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर mobile number, customer name, email. Okay, तो मैं बना लेता हूँ जल्दी से। तो फर्स्ट मुझे यहाँ पर, यहाँ पर ही बना लेता हूँ नीचे, ओके ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट मुझे क्या चाहिए, self dot label mobile, mobile के लिए चाहिए, तो यहाँ पे मोबाइल, और ये मुझे किस क्या चाहिए, लेबल चाहिए, और ये किसके अंदर चाहिए, कस्टमर फ्रेम के अंदर, कस्टमर फ्रेम। ओके, इसकी टेक्स्ट दे सकते हैं लेबल की। तो यहाँ पे फर्स्ट चाहिए मोबाइल नंबर के लिए, तो मोबाइल और यहाँ पे नंबर। ओके, तो इस तरह, ओके इस तरह दे सकते हैं आप, और इसकी फॉन्ट और हाइट दे सकते, फॉन्ट और इसकी स्टाइल दे सकते हैं आप। कॉपी करेंगे इसे, कॉपी करके यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, पेस्ट करना है, कॉमा लगाना है, पेस्ट करना है। और यहाँ पर ध्यान रखना है, इसका जो बैकग्राउंड कलर दिया है मैंने वाइट दिया है, क्योंकि फ्रेम का भी बैकग्राउंड कलर वाइट है, आप यहाँ पे वाइट ही दीजिए, नहीं तो ब्राउन कलर में दिखेगा इसका बैकग्राउंड कलर इस फ्रेम का। ओके, यानी कि इसका लेबल। तो आपको ये ध्यान रखना है, कई बार ये गलतियाँ करते हैं कई स्टूडेंट, आपको ये ध्यान रखना है बस। देन मैं क्या करूँगा, नीचे आऊँगा यहाँ पर और यहाँ पे सेल्फ डॉट लेबल जो मोबाइल नंबर है डॉट, और इसको मैं क्या करूँगा, ग्रिड करूँगा, क्योंकि मुझे पता है एक लेबल यानी कि फ्रेम के अंदर डाल रहा हूँ तो मैं ग्रिड करूँगा, क्योंकि रो और कॉलम देनी होती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ग्रिड, और ग्रिड से मैं क्या करूँगा, फर्स्ट रो दूंगा, रो जीरो, और यहाँ पे कॉलम, कॉलम भी जीरो होगा, और यहाँ पे कंट्रोल एस करके रन करके दिखाता हूँ आपको। ओके, तो देख सकते हैं आप जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। इसका कलर हम चेंज करेंगे और इसमें थोड़ी सी कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, तो यहाँ पे बैक रेड की जगह बाय डिफ़ॉल्ट रेड यानी कि white, by default black colour होता है, तो वो कलर हम बाय डिफ़ॉल्ट रखेंगे। और यहाँ पे कॉमा लगाना है, तो यहाँ पे स्टिकी, ओके स्टिकी वेस्ट की तरफ, क्योंकि इसकी जो वेट है यानी कि जो मोबाइल नंबर हमने लेबल डाला है स्टिकी वेस्ट हो जाए। कई बार जब हम चीज़ें डालते हैं तो ये इधर उधर हो जाता है, तो इसके लिए हम स्टिकी वेस्ट लिखते हैं। ओके, तो याद ये ध्यान रखना है। मैं थोड़ी सी पैडिंग भी दूंगा, सोशल डिस्टेंस मेंटेन रहे इसका। ओके, पैड एक्स कर लेता हूँ, पैड एक्स आपकी मर्जी कितनी करनी है आप पर डिपेंड, फाइव कर लेता हूँ। देन जो पैड वाई है, वाई डिस्टेंस से हमें डिस्टेंस मिल जाए टू कर लेता हूँ, कंट्रोल एस।
ओके, तो मुझे क्या करना है अब, मुझे इसके लिए एंट्री बनानी है। ओके, तो एंट्री बनाने के लिए क्या करना है, सिंपल आपको सेल्फ, आपको ये सेल्फ लगाना है तो लगाइए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं। जब हम सेल्फ कब लगाते हैं, क्लास के अंदर कहीं पर भी हमें कुछ चीज़ें यानी कि वेरिएबल को यूज़ करना है किसी फंक्शन के अंदर या किसी भी फंक्शन के, अगर इस क्लास में मैं फंक्शन बना रहा हूँ, अगर मुझे इस वेरिएबल को यानी कि इसको यूज़ करना है तो आप सेल्फ की मदद से कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हम सेल्फ लगाते हैं, इसका दूसरा मतलब कोई नहीं होता है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसके लिए एक एंट्री बनानी है, तो यहाँ पे मैं एंट्री करूँगा। ओके, एंट्री, तो एंट्री के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर की एंट्री, मोबाइल नंबर, और यहाँ पे एंट्री फील्ड की मदद से हम एंट्री बनाएंगे। तो एंट्री किस कहाँ पर बना रहे हैं हम, कस्टमर के, कस्टमर फ्रेम के अंदर, और कॉमा एंट्री में आपको यहाँ पे टेक्स्ट नहीं देनी होती है, आपको सिर्फ यहाँ पे फाउंड देनी है। तो यहाँ पे मैं फाउंड कॉपी कर लेता हूँ, मैं इससे एक वेरिएबल की मदद से भी डाल सकता था, मगर मैं यहाँ आपको सिखाने के लिए यहाँ पर डाल रहा हूँ इस तरह। ओके, तो इस तरह डालेंगे हम। देन इस एंट्री को मुझे क्या करना है, विड्थ देनी होती है यहाँ पर, तो यहाँ पर विड्थ, तो एंट्री की विड्थ कितनी हो चाहिए, 24। और मुझे क्या करना था, मैंने बताया हुआ है कि आपको यहाँ पे गूगल जैसी एंट्री फील्ड भी ले सकते हैं आप। तो यहाँ पे हमने ऊपर इंपोर्ट किया था, तो देख सकते हैं टी टी के, तो यहाँ पर मुझे टी टी के से यहाँ पर एंट्री फील्ड लेनी थी, T T K dot T. Okay, तो इसके अंदर बहुत ही स्टाइलिश एंट्री फील्ड होती है, थोड़ी सी गूगल जैसे, तो हम इसका यूज़ करेंगे। और यहाँ पर आपको क्या करना है, प्लेस करना है सेल्फ डॉट जो आपने लिखा था एंट्री मोबाइल डॉट, इसको क्या करना है, ग्रिड करना है, और यहाँ पे ग्रिड की मदद से ग्रिड करेंगे। अब ग्रिड में रो और कॉलम देनी होती है, सिंपल रो जीरो होगा और कॉलम जो है इस मोबाइल के आगे होना चाहिए, इसका कॉलम है जीरो तो ये वन हो जाएगा, तो इसके आगे आ जाएगा वन। कंट्रोल एस और इसे रन करके दिखाता हूँ आपको। ओके परफेक्ट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे जो गूगल जैसी एंट्री फील्ड दिखाई दे रही है, जब हम क्लिक कर रहे हैं इस पर तो यहाँ पे जो ब्लू लाइन आ रही है देख सकते हैं आप, ठीक है। और ये मोबाइल नंबर का भी जो फॉन्ट कलर है तो यहाँ पर ब्लैक हो चुका है बाय डिफॉल्ट। ओके, तो इस तरह मुझे क्या नीचे चाहिए, मुझे नेम के लिए चाहिए और ईमेल के लिए चाहिए, ठीक है। तो मैं जल्दी से बना लेता। तो मैंने यहाँ पे सारे लेबल्स और एंट्री फील्ड लिख लिए हैं, आप देख सकते हैं। ओके, तो मैंने मोबाइल के लिए लिखा था पहले, और यहाँ पे कस्टमर नेम के लिए लिखा हुआ है। अब यहाँ पर आप कहाँ कहीं पर भी लिख सकते हैं फाउंट। आप इस कस्टमर फ्रेम के आगे कोई भी चीज़ें यहाँ पे या इधर या उधर लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने उस तरह लिखा है, यहाँ पर भी लिखा है कस्टमर नेम के लिए एंट्री फील्ड, और यहाँ पे जो ईमेल है, ठीक है। तो मैंने एंट्री फील्ड भी इसके लिए लिखी हुई है। और यहाँ पे एक ही चेंजेस है हमारी रो और कॉलम, आप देख सकते हैं यहाँ पर देख लीजिए। कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं हम।
ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर, कस्टमर नेम और यहाँ पे एंट्री फील आ चुके हैं। ओके परफेक्ट। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे प्रोडक्ट के लिए बनाना है, combo box बनाने हैं और एक यहाँ पर एक लेबल फ्रेम बनाऊंगा, उसके अंदर मैं combo box डालूंगा, ठीक है। तो इसे हटा लो। इसके लिए सिंपल आपको क्या करना है, एक लेबल फ्रेम बनाना है तो इसी को कॉपी करना है आपको। कॉपी करेंगे और इसके नीचे आएंगे यहाँ पर और सिंपल पेस्ट करना है। और यहाँ पर मैं कमेंट कर दो, यहाँ पे प्रोडक्ट था, ओके, यहाँ पे प्रोडक्ट जस्ट अ कमेंट, और यहाँ पर भी चेंज करना है प्रोडक्ट। ओके, तो मुझे यहाँ पर क्या चेंजेस करने हैं, जो एक्स एक्सेस है, जो ऊपर हमने लेबल जो फ्रेम बनाया था, इसकी जो हाइट है देख सकते हैं थ्री फिफ्टी है, इसके आगे आनी चाहिए, ठीक है। इसके आगे आने के लिए आपको सिंपल क्या करना है, इसका आगे का जो एक्स एक्सेस है आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर थ्री सेवेंटी कर लेता हूँ और वाई एक्सेस सेम होनी चाहिए। और इसकी जो वेट है आप आपकी मर्जी से आप बढ़ा सकते हैं, मैं फाइव हंड्रेड कर लेता हूँ। और इसकी जो हाइट है सेम होनी चाहिए, कंट्रोल एस करेंगे और रन करके देखते हैं। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें लेबल चाहिए, लेबल फ्रेम चाहिए था, यहाँ पे प्रोडक्ट नाम से यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इसके अंदर हमें चीज़ें डालनी है जो भी हमें डालनी है, ठीक है। तो आपको दिखाऊँ कि क्या डालना है हमें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें डालना है select category, sub category, product name, और ये जो है combo box है, ये तीनों combo box है, ये चारों combo box है, यहाँ पर एक एंट्री फील है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट तो हम लेबल बनाएंगे इसके नीचे, थोड़ी सी हाइट बढ़ा लो मैं इसे, बाद में कम ज़्यादा करेंगे, सिक्स हंड्रेड रख देता हूँ फ़िलहाल के लिए। ओके, फ़िलहाल के लिए रख देता हूँ सिक्स हंड्रेड, बाद में हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे हटा लो और यहाँ पे मुझे सिंपल एक लेबल डालना है सब कैटेगरी के, यानी कि कैटेगरी के लिए, सेलेक्ट कैटेगरी के लिए। और लेबल डालने के लिए सिंपल हमने ऊपर लेबल डाला हुआ है, तो इसी को कॉपी करेंगे और पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद इसमें चेंजेस करने हैं हमें, तो चेंजेस करना हम यहाँ पर फर्स्ट यहाँ पे हम लिखेंगे कैटेगरी, कैटेगरी। ओके, तो यहाँ पे कैटेगरीज यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पे हमने लेबल का नाम चेंज कर लिया। हमें क्या करना है, इसे कस्टमर फ्रेम के अंदर नहीं डालना है, हमें डालना है इसके अंदर। ओके, तो यहाँ पर हमें चेंज करना था, हम देख लेते हैं यहाँ पर दोनों फ्रेम के नाम सेम हो चुके हैं। तो ये जो है फ्रेम प्रोडक्ट फ्रेम है, ठीक है। ओके, यहाँ पे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट फ्रेम है और इसको मुझे डालना है प्रोडक्ट फ्रेम के अंदर, प्रोडक्ट फ्रेम। ओके परफेक्ट। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे एक चेंजेस करनी है, यहाँ पर, यहाँ पर नाम डालना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट कैटेगरी, ओके कैटेगरीज कर देता हूँ, सेलेक्ट कैटेगरीज। और मुझे क्या करना है, जो फर्स्ट है यानी कि ये फ्रेम अलग है, तो यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होगा फिर से, row zero column zero. Okay, control S करूँगा और इससे मैं फ्रेम में दिखाता हूँ आपको।
ओके, तो आप देख सकते हैं सेलेक्ट कैटेगरी नाम से यहाँ पे जो लेबल चाहिए था हमें, लेबल आ चुका है। इस लेबल के आगे मुझे combo box चाहिए, ओके, कैटेगरी सेलेक्ट करने के लिए, तो इसे हटा लो। combo box बनाने के लिए सिंपल आपको क्या, क्या करना है, combo box हमारे टीटीके के अंदर होते हैं, तो इसकी मदद से हम combo box बनाते हैं। ओके, तो हम सिंपल यहाँ पर सेल्फ डॉट और यहाँ पे कॉम्बो रख देता हूँ। ओके, कॉम्बो, और यहाँ पे मुझे combo box किस तरह का चाहिए, कैटेगरी नाम से। ओके, कैटेगरी यहाँ से कॉपी कर लो। ओके, क्योंकि कई बार मिस्टेक हो जाती है। स्पेलिंग, ओके, स्पेलिंग का कोई मतलब नहीं होता यहाँ पर, कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी। ओके, को combo box होते हैं हमारे टीटीके के अंदर डॉट combo box नाम से। ओके, तो ये combo box किसके अंदर बनाना है आपको, प्रोडक्ट फ्रेम के अंदर। ओके, प्रोडक्ट फ्रेम के अंदर। देन आपको जो हमने प्रोडक्ट फ्रेम के अंदर combo box बना रहे हैं उसके अंदर आपको क्या करना है, फॉन्ट देनी है इसकी, तो आपकी मर्जी से आप फॉन्ट दे सकते हैं। तो इसको यहाँ पर कॉपी करूँगा मैं, यहाँ पे बैकग्राउंड भी कॉपी, और यहाँ पे आपको सिंपल पेस्ट करना है। ओके ओके, तो यहाँ पर हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इसके बाद सिंपल आपको इसकी जो वैल्यूज है यहाँ पर सेल्फ डॉट कॉम्बो के, तो यहाँ पे मुझे combo category, okay, combo category, और इसके अंदर आपको क्या करना है, सिंपल सिंपल आपको इसे ग्रिड करना है, डॉट ग्रिड। ओके, ग्रिड क्या करना है आपको, आप देख सकते हैं यहाँ पे रो जीरो और रो कॉल यानी कॉलम जीरो है, इसी को कॉपी कर लो और यहाँ पे पेस्ट कर लो। अब इसके आगे चाहे तो रो वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आप लिखेंगे। देन मुझे क्या करना है, इसमें आप यहाँ पे ये जो चीज़ें दी थी हमने इसका मेंटेन रख सकते हैं आप, कॉपी करेंगे और यहाँ पे सिंपल आपको पेस्ट करना है। ओके, जो कि हमें Social Distancing होना चाहिए इसी तरह। तो यहाँ पे वीट में बैकग्राउंड कलर नहीं दिया जाता है, तो इसे हटा लो। मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया था इसलिए समझ में नहीं आया। ओके, तो इससे मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे मुझे वीट भी देनी थी, जैसे हम एंट्री फील्ड को ई वीट दे रहे थे तो इसी तरह ई वीट भी देनी है हमें, उसकी भी ट्वेंटी फोर कर लेता हूँ, कंट्रोल एस और यहाँ से रन। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो combo box है, combo box आ चुका है। मगर आप देख सकते हैं जब मैं यहाँ पे इंटर कर रहा हूँ तो यहाँ पे राइटेबल combo box बन चुका है। मुझे इस तरह नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो सिंपल है, हम चेंज करेंगे इसे। चेंज करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, तो हमें यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पे वेट के बाद यहाँ पे लिखना है स्टेट। ओके, स्टेट के बाद इसके अंदर कोट, डबल कोट के या सिंगल कोट के अंदर आपको लिखना है यहाँ पे रीड वन लीव। ओके, देन मुझे क्या करना था, यहाँ पर थोड़ी सी वीट इसकी ज़्यादा हो चुकी है, इसकी थोड़ा फाउंड कम कर लेता हूँ क्योंकि एंट्री फील्ड जो हमारी ऊपर वाली देख सकते हैं आप टेन है, ठीक है। तो कंट्रोल एस करूँगा और यहाँ से रन करके देखते हैं हम।
ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट नहीं कर सकते, ये combo box परफेक्ट बन चुका है। अब मुझे क्या चाहिए, नीचे जो हम देख लेते हैं यहाँ पर, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे sub category, product name, price और क्वांटिटी। ओके, तो इसके लिए combo box चाहिए और क्वांटिटी के लिए सिर्फ यहाँ पे एक एंट्री फील्ड चाहिए। तो ये बना लेते हैं हम जल्दी से। तो इसी को मुझे कॉपी करना है तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें लिख ली है, जो लेबल चाहिए था लेबल लिख लिया, सब कैटेगरी चाहिए थी सब कैटेगरी लिख ली है, और उसके बाद combo box भी लिख लिया है इसके आगे, ठीक है। मैंने कमेंट कर लिया, आपको सारी चीज़ें यहाँ पे कमेंट कर लीजिए क्योंकि आपको समझने में आसान हो जाती है, तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए यहाँ पर sub category, product name, price के लिए रखा है, यहाँ पे प्राइस के लिए combo box चाहिए मुझे, और क्वांटिटी के लिए मुझे सिर्फ एंट्री फील्ड चाहिए, तो यहाँ पे एंट्री फील्ड बना लिया है, ठीक है। तो इस तरह आप बना सकते हैं। इसमें एक ही चेंजेस है, आप यहाँ पे रो और कॉलम चेंज करने हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। और इसमें यहाँ पर थोड़ी सी मुझे क्या दिक्कत हो रही थी, यहाँ पर, यहाँ पर कस्टमर फ्रेम में मैंने यहाँ पर, ओके, तो कस्टमर फ्रेम यहाँ पर जो यहाँ पे हमने प्रोडक्ट फ्रेम बनाया था, इसकी जो वीट थी हमने 600 दी थी, तो मैंने थोड़ी सी बढ़ा ली है क्योंकि बाहर जा रही थी हमारी जो combo box थी, तो मैंने 20 से बढ़ा लिया है। आपकी विंडो जो अगर बड़ी हो तो आप बढ़ा लीजिए इसको, ठीक है। ओके, तो आप देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके मैं फिर से यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। ओके परफेक्ट, तो कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं हम। ओके परफेक्ट, तो आप देख सकते हैं सारे combo box आ चुके हैं, ठीक है। सब कैटेगरी, प्रोडक्ट नेम, प्राइस और यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो मुझे क्या करना है इसके बाद यहाँ पर एक मुझे बिल एरिया बनाना है, आपको दिखा दूँ यहाँ पर। तो इस तरह मुझे बिल एरिया बनाना है, ऊपर बिल नंबर के लिए यहाँ पे सर्चिंग सिस्टम भी चाहिए, तो ये बनाना है मुझे, तो जल्दी से वो बना लेता हूँ। तो इसे हटा लो और जाते विजुअल स्टूडियो कोड में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बनाना है, तो यहाँ पर मैं एक कमेंट कर लो क्योंकि मुझे राइट साइड में फ्रेम चाहिए। ओके, तो यहाँ पे राइट कर लेता हूँ, राइट फ्रेम, और मुझे इसका नाम रखना है bill area, just a comment. Okay, आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे एरिया, और यहाँ पे कमेंट कर लो इसे, कमेंट। उसके नीचे मुझे चाहिए एक लेबल फ्रेम, तो यहाँ पे भी रख देता हूँ मैं, यहाँ पे राइट राइट लेबल फ्रेम कर देता हूँ और यहाँ पे फ्रेम। ओके, तो इसके अंदर मुझे लेबल फ्रेम बनाना है, सिंपल लेबल फ्रेम। दोन मुझे लेबल फ्रेम किसके अंदर बनाना है, मेन फ्रेम के अंदर। ओके, मेन फ्रेम ध्यान रखना है आपको, मेन फ्रेम के अंदर। तो इसकी टेक्स्ट दे सकते हैं आप, सिंपल टेक्स्ट देनी है आपको, जो आपको टेक्स्ट देनी है। तो बिल एरिया दे देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे बिल एरिया। ओके, तो इसकी फॉन्ट भी देनी है मुझे, कॉपी, ओके कॉमा करूँगा मैं, जहाँ पर यहाँ पर लेबल फ्रेम बनाया था उसी को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हमने लेबल फ्रेम बनाया था और इसकी फॉन्ट और वे जो फॉरग्राउंड कलर था कॉपी करेंगे इसके साथ, और सिंपल हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। ओके परफेक्ट, तो हम नीचे आएंगे और इसे हम सिंपल प्लेस करेंगे राइट फ्रेम और यहाँ पे प्लेस। तो प्लेस करने के लिए सिंपल जो वीट साइट वीट और हाइट है आपको सेट करनी होती है। सिंपल आप देख सकते हैं जो हमने ऊपर जो लास्ट लेवल फ्रेम डाला हुआ था यहाँ पर, इसकी जो एक्स एक्सिस स्टार्ट हुई थी 370 से और वीट है 620। इसको कैलकुलेशन करने के बाद जो आएगा उसके आगे हमें डालना है ये, ठीक है। तो शायद 100 से डालेंगे हम, ओके। और वाई जो है वाई सेम रहेगी, कहाँ से स्टार्ट होनी चाहिए, 5 से, ओके। तो मैं 5 नहीं फाइव फोर्टी फोर यानी कि फोर फाइव कर लेता, फोर्टी फाइव, क्योंकि मुझे सर्च सिस्टम बनानी है ऊपर इससे। तो इसकी जो वेट और हाइट सेट करनी है हमें, तो वेट कर लेते हैं हम, आपकी मर्जी, आपको जितनी चाहिए उतनी कर सकते हैं। मैं फोर एटी कर लेता, देन मुझे हाइट करनी है यहाँ पे हाइट, तो हाइट के लिए हम फोर फोर्टी करके देखते हैं, कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं। परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल एरिया जो हमें लेबल फ्रेम चाहिए तो ये आ चुका है, ठीक है। तो इसके अंदर हमें टेक्स्ट फील्ड बनानी है बिल के लिए, ओके, बिल रिसिप्ट के लिए। तो इसे हटा लो मैं, तो वो बनाएंगे हम। तो टेक्स्ट फील्ड बनाने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, इसको नीचे आना है। पहले तो मैं टेक्स्ट फील्ड बनाने के लिए एक स्क्रॉल बार बना लेता हूँ, क्योंकि स्क्रॉल बार भी चाहिए हमें। स्क्रॉल बार स्क्रॉल वाई के लिए चाहिए सिर्फ, जो हमें यहाँ पर देख सकते हैं ये एक्स के लिए होता है और ये वाई वाई के लिए होता है राइट साइड में, ठीक है। तो इसके लिए मुझे चाहिए। और ये स्क्रॉल बार किसके अंदर होता है, ओके, स्क्रॉल बार से आप ले सकते हैं। टी टी के के अंदर भी स्क्रॉल बार होते हैं कई तरह के, तो आप डायरेक्टली स्क्रॉल बार भी लिख सकते हैं। और ये मुझे बनाना है राइट फ्रेम के अंदर, राइट लेवल फ्रेम के अंदर, ओके। और इसके बाद इसके अंदर देना होता है ओरिएंट, तो ये होता होगा वर्टिकल, ओके, शायद वर्टिकली होगा, ओके, वर्टिकली होता है ये, ओके, एक वाई एक्सिस वर्टिकल होता है। और मुझे यहाँ पर क्या बनाना है, टेक्स्ट एरिया बनाना है, self dot text area, text area, okay, सही से स्पेलिंग लिखिए। अब मुझे सेल्फ लगाया मैंने क्योंकि मुझे ग्लोबली यूज़ करना है टेक्स्ट फील्ड को, क्योंकि मुझे फंक्शन भी, भी यूज़ करना है इसका, तो ये सेल्फ लगा सकते हैं आप इस तरह। और टेक्स्ट फील्ड लेंगे हम यहाँ पे टी कैपिटल, इनबिल्ट फंक्शन होता है, टेक्स्ट फील्ड होती है यहाँ पर। और ये टेक्स्ट फील्ड किसके अंदर बनाना है, राइट फ्रेम के अंदर, राइट लेवल फ्रेम के अंदर, ओके। देन मैं क्या करूँगा, इस लाइट राइट फ्रेम के अंदर बनाने के बाद इसे आपको सेट करना होता है वाई, यानी कि जिस स्क्रॉल कमांड पे देना होता है, तो मैं वाई स्क्रॉल कमांड भी दे रहा हूँ यहाँ पे। स्क्रॉल यहाँ पे लिखना होता है स्क्रॉल कमांड, आपको सजेस्ट नहीं करता है कई बार। वाई स्क्रॉल कमांड देना होता है इक्वल्स टू, आपको इसे सेट करना होता है किसके साथ, स्क्रॉल अपने जो ओरिएंट लिखा था वाई डॉट सेट करना है, ओके, सेट फंक्शन से। सेट करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल आपको जो बैकग्राउंड कलर देना है तो बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं इसका। इसके अंदर की जो टेक्स्ट है, यानी कि आपको सेट टेक्स्ट नहीं बोल सकते हम इसे, इसे हम बैकग्राउंड कलर बोल सकते हैं, जो कि एंट्री जो टेक्स्ट फील्ड बनेगी हमारी उसका बैकग्राउंड कलर, ठीक है। और उसकी जी उसके अंदर जो हम टेक्स्ट डालेंगे उसका कलर देना है तो फॉरग्राउंड कलर दे सकते हैं हम यहाँ पर। तो मैं ब्लू कर लेता और उसके बाद मुझे क्या करना है, इसकी जो फाउंट्स यहाँ पे फाउंट स्टाइल देनी है तो कॉपी करेंगे, कॉपी और सिंपल आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। ओके, तो इसकी फाउंट आपकी मर्जी से दे सकते हैं आप जितनी आपको देनी है। मैं ट्वेल्व कर ला कर रहा हूँ और यहाँ पर मुझे क्या करना है, यहाँ पर अब ये टेक्स्ट एरिया बन चुका है। ओके, टेक्स्ट फील्ड बन चुके। इस टेक्स्ट फुल फील्ड को मुझे क्या करना है, स्क्रॉल कमांड जो है हमें फिल करना है वाई एक्सेस में, तो इसे हमें करना है स्क्रॉल वाई डॉट, हमें क्या करेंगे, पैक करेंगे, सिंपल पैक, क्योंकि डायरेक्टली पैक करना है इस कमांड के अंदर तो हम पैक करेंगे। ओके, तो पैक में बहुत सारी चीज़ें होते हैं, साइड देनी होती है, side left side right side. Okay, तो इसे हटा लो, साइड, तो यहाँ पे मुझे राइट साइड देनी है। ओके, तो राइट कैपिटल, क्योंकि ये राइट साइड में स्क्रॉल बनाना चाहिए तो इसलिए मैं राइट साइड कर लिया है। देन मैं क्या करूँगा, इसे फिल करना है मुझे, फिल कहाँ पे करना है, वाई एक्सेस पे करना है। ओके, तो ये वाई एक्सेस होता है। Okay, scroll bar. Okay, then मुझे क्या करना है अब, उसके बाद इस कमांड को मुझे टेक्स्ट एरिया के साथ जो हमने स्क्रॉल बार बना रहे हैं, इस स्क्रॉल बार को इस टेक्स्ट फील्ड के साथ जोड़ना होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, कॉन्फ़िग करना होता है, एक मेथड होती है कॉन्फ़िग नाम से, तो scroll, okay, scroll Y dot config, और कॉन्फ़िग के अंदर कमांड लिखनी है आपको, कमांड स्मॉल, ओके, कैपिटल नहीं लिखना है, कब, कभी कभी कैपिटल कमांड आपको सजेस्ट करती है। ओके, तो यहाँ पे सेल्फ डॉट टेक्स्ट एरिया को आपको क्या करना है, व्यू करना है, वाई व्यू, इसके अंदर एक फंक्शन होता है एक्स वाई व्यू और एक्स व्यू। ओके, देन आपको कॉन्फ़िग करने के बाद आपको सिंपल आपको क्या करना है, इस टेक्स्ट एरिया को self dot text area dot और इसे सिंपल आपको पैक करना है। पैक करने के लिए आपको यहाँ पे फील करना है, जो हमारी जो टेक्स्ट एरिया है पूरा फील हो जाए बोथ साइड, दोनों साइड में। ओके, और यहाँ पे आपको एक्सपांड करना होता है, एक्सपांड, एक्सपांड वन, मतलब पूरी जो पेरेंट जो टेक्स्ट एरिया हम बना रहे हैं उसमें फील हो जाए, समा जाए, तो इसलिए ये एक्सपांड वन हो जाए होता है। और ये fill both side, control S करेंगे और यहाँ से रन करके दिखाता हूँ क्या कर रहे हैं हम चीज़ें। ओके ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा स्क्रॉल बार भी आ चुका है। ओके, अभी नहीं यहाँ पे स्क्रॉल बार स्क्रॉल नहीं करेगा क्योंकि जब तक हम चीज़ें नहीं डालेंगे तो स्क्रॉल नहीं करेगा। आप यहाँ पे स्क्रॉल, अगर मैं यहाँ पे इंटर दाबो दबाओ आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रॉल बार बन चुका है। ओके, तो यहाँ पर ओके, तो इस तरह हमें स्क्रॉल बार बना लिया है। इसके अंदर जब हम ज़्यादा एंट्रीज करेंगे बिल के तो हमें स्क्रॉल बार की ज़रूरत होगी, तो इसलिए हमने स्क्रॉल बार बना लिया। ओके परफेक्ट। तो मुझे क्या करना है अब, अब मुझे चाहिए नीचे बिल काउंटर के लिए, इसे हटा लो। तो मुझे क्या चाहिए आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो बिल काउंटर है इस लेबल को मुझे यानी कि लेबल फ्रेम को बनाना है, ठीक है, इसके नीचे आना चाहिए। तो इसे हटा लो और यहाँ पे जाएंगे हम। तो लेबल फ्रेम बनाने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, ऊपर से जो अपने लेबल फ्रेम बनाया है इसी को कॉपी करेंगे, कॉपी करेंगे इसे कॉपी और नीचे आएंगे सबसे यहाँ पर पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सही से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप कई बार कुछ लोग क्या करते हैं सारे लेबल यानी कि लेबल फ्रेम बना लेते हैं और उसके बाद जो चीज़ें डालते हैं, तो मैं एक साथ बना के दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको कन्फ्यूजन ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे क्या करना था, बिल काउंटर करना था, bill counter label frame. Okay, तो इसका नाम चेंज कर लूँ मैं, यहाँ पे बिल काउंटर रख देता हूँ। ओके, देन मुझे क्या करना है, इसका जो वेरिएबल है इनके, इनके वेरिएबल का नाम चेंज करना है। तो मैं यहाँ पे बिल काउंटर भी रख सकता हूँ, मगर बॉटम रखो, रखूँगा क्योंकि नीचे फ्रेम है इसका, लास्ट फ्रेम है ये। देन मुझे क्या करना है, ये जो एक्स एक्सेस है पूरे विंडो पर डालना है, तो एक्स एक्सेस जीरो से स्टार्ट होगा, मगर वाई जो है स्टार्ट होना चाहिए four eighty five, okay four eighty five कर लेता हूँ। देन इसकी विड्थ यहाँ पे पूरे विंडो की होनी चाहिए one one five two zero कर लेता हूँ, और इसकी हाइट में बढ़ा लो। तो हाइट अपने हिसाब से आप चेंज या कम ज़्यादा कर सकते हैं, वन ट्वेंटी फाइव कर लेता हूँ मैं। और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे, इसे रन करके देखते हैं हम। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल काउंटर नाम से यहाँ पे लेबल फ्रेम आ चुका है। तो इसके अंदर मुझे क्या करना है, सब टोटल और यहाँ पे टैक्सेस और टोटल यहाँ पर बनाना है, इसके अंदर अंदर बनाना है। देन इसके आगे मुझे तीन एंट्री फील्ड चाहिए, एक सब टोटल के लिए, टैक्सेस के लिए और टोटल के लिए। तो वो बना लेते हैं हम जल्दी से। इसे विजुअल स्टूडियो कोड में आ चुका है। अब हमें क्या करना है, सिंपल लेबल और एंट्री फील्ड बनानी है। तो ऊपर से लेबल्स और एंट्री फील्ड हम कॉपी करेंगे, जहाँ पर हमने बनाया था यहाँ पर देखिए, इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे हमें सिंपल पेस्ट करना है और इसमें चेंजेस करने होंगे हमें। चेंजेस करने के लिए सिंपल फर्स्ट हमें क्या चेंज करना है, इस क्वांटिटी को चेंज करना है। ओके, तो मुझे क्या करना है, यहाँ पर फर्स्ट चाहिए मुझे सब टोटल के लिए, सब यहाँ पे लिख लूँ मैं, यहाँ पे टोटल, ओके सब टोटल, और मुझे यहाँ पर combo box की जगह लिखना है एंट्री, कुछ भी लिख सकते हैं आपकी मर्जी। ओके एंट्री, देन मुझे यहाँ पर चेंज करना था यहाँ पर, ओके क्वांटिटी की जगह मुझे चाहिए सब टोटल, यहाँ पे टोटल होना चाहिए, सब टोटल। ओके परफेक्ट। और यहाँ पे जो रो है, ये रो जो है ज़ीरो होगा और इसके कॉलम भी ज़ीरो होगा यहाँ पर, यहाँ पर, और इसका जो रो कॉलम होगा वन होगा। ये लेबल है, ओके, लेबल के आगे एंट्री फील होनी चाहिए, बस परफेक्ट। अब ये जो हमारे प्रोडक्ट फ्रेम के अंदर था, हमने कॉपी किया था, मगर ये हमें बॉटम फ्रेम के अंदर चाहिए, तो सिंपल आपको क्या करना है, आर दबा के सेलेक्ट करना है और लिखना है बॉटम फ्रेम, कंट्रोल एस और रन करके देखते हैं। परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें क्या चाहिए था, यहाँ पे लेबल चाहिए था सब टोटल, और जो हमें एंट्री फील्ड चाहिए थे ये एंट्री फील्ड आ चुके हैं। ऐसे ही मुझे दो दो बनाने हैं और, तो इसे क्लोज कर लो। तो जल्दी से मैं बना लो। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, सारे मैंने जो एंट्री फील्ड चाहिए और लेबल चाहिए यहाँ पर बना लिया है। ये सब टोटल के लिए हमने फर्स्ट बनाया था, यहाँ पर टैक्सेस के लिए बनाया है, और यहाँ पे इसके आगे ही एंट्री फील्ड बनाई हुई है, ठीक है। रो नंबर वन और जो कॉलम है zero one, row number two zero one, ठीक है। तो ये अमाउंट टोटल के लिए थी। और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे, वीडियो को पॉज करके इसे लिख लिख सकते हैं आप, और यहाँ से रन करेंगे हम। परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें लेबल चाहिए सब टोटल गवर्नमेंट टैक्स, और यहाँ पे टोटल आ चुका है। अब यही एंट्री फील्ड बन चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो हमें चाहिए थी कैलकुलेशन यहाँ पे आ जाएगी। ओके, तो मुझे क्या करना है, इसके आगे यहाँ पे मुझे बटन्स बनाने हैं। तो बटन्स बनाएंगे तो चलिए, तो इसे क्लोज़ करेंगे हम। तो इसी के अंदर मैं एक फ्रेम बना लेता हूँ ताकि आसानी हो हमें बटन डालने में। और यहाँ पे बटन फ्रेम नाम से कमेंट कर लो मैं, कमेंट, और नीचे मुझे बटन फ्रेम बनानी है। तो यहाँ पे कट बटन, जस्ट आप कुछ भी नाम रख सकते हैं, बटन लिख लेता हूँ बटन, और यहाँ पे फ्रेम कर लेता हूँ। यहाँ पे कैपिटल कुछ भी कर सकते हैं, बटन फ्रेम। और बटन फ्रेम के लिए आपको फ्रेम बनाना है यहाँ पर फ्रेम, और इसके अंदर आपको क्या करना है, बॉटम फ्रेम के अंदर बनाना है ये, ठीक है। बॉटम फ्रेम कॉमा, ये बटन फ्रेम और बॉटम फ्रेम में कंफ्यूज ना हो जाए, यहाँ पर आप नाम दूसरा दे सकते हैं, मैं बी टी एन कर देता हूँ यहाँ पर मैं, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी। बी टी एन बटन और यहाँ पे बॉटम फ्रेम है। ओके, तो इसकी बॉर्डर कर लेता हूँ मैं, बॉर्डर आपकी मर्जी से टू कर सकते हैं आप, टू कर लेता, और बैकग्राउंड कलर मुझे ओके मैं वाइट कर लेता हूँ, हालांकि मुझे नहीं दिखाना था ये फ्रेम, इसलिए मुझे वाइट करना है। जो हमने ऊपर बॉटम फ्रेम बनाया था वाइट ही था, ये भी वाइट हो जाएगा क्योंकि हमें ये फ्रेम नहीं दिखाई देगा, जो हम ऊपर इसके बटन डालेंगे वही दिखाएंगे, ठीक है। तो इसे क्या करेंगे हम, बटन डॉट प्लेस करेंगे, जो हमने टोटल सब टोटल बनाया था उसके बाद एंट्री फील्ड बनाया था उसके आगे होना चाहिए फ्रेम। और एक्स एक्सेस 320 से स्टार्ट करूँगा, वाई ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ओके परफेक्ट। मुझे क्या करना है, इसके अंदर बटन्स बनाने हैं। बटन्स बनाने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, सेल्फ डॉट, मुझे बटन यूज़ करने हैं, सेल्फ बटन, यहाँ पे लिख सकते हैं आप button add to cart, okay cart, और यहाँ पे बटन की मदद से बटन बनाएंगे। ओके, तो बटन किसके अंदर बनाना है, बटन के अंदर, बटन फ्रेम के अंदर कॉमा करना है। आप बटन की टेक्स्ट दे सकते हैं। अब यहाँ पे टेक्स्ट देंगे हम add to cart, okay cart, okay. Then मुझे इसकी जो फॉन्ट देनी है तो यहाँ से यहीं से कॉपी कर लूँगा, कॉपी, देन यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, पेस्ट करना है। ओके, देन यहाँ पर आप ये भी दे सकते हैं इसका बैकग्राउंड फॉरग्राउंड कलर, तो सिंपल हमने दिया है, यहाँ पर नहीं दिया है तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ। ओके, तो मुझे बैकग्राउंड कलर चाहिए, तो बैकग्राउंड कलर में ऑरेंज, ओके यहाँ पे स्मॉल देना होता है, ऑरेंज रेड, और यहाँ पे मुझे चाहिए foreground colour, okay F G colour, और ये एफ जी कलर कर लेता हूँ वाइट, वाइट अच्छा दिखेगा। ओके परफेक्ट। तो इस बटन को मुझे प्लेस करना यानी कि ग्रिड करना है, self dot button to add cart dot grid, क्योंकि हमने जो बनाया है ऑलरेडी फ्रेम बनाई है, बटन फ्रेम के अंदर डालना है। सिर्फ आपको क्या करना है, रो और कॉलम डालने हैं। रो जीरो से स्टार्ट होगा, कॉलम, ओके कॉलम जीरो से स्टार्ट होगा। ओके आई थिंक ये परफेक्ट है। इसकी जो साइज़ है आप बढ़ा सकते हैं, मैं यहाँ पे फिफ्टीन कर लेता हूँ। कई बार मैंने यहाँ पे देख सकते हैं एरियल भी यूज़ किया है, आप टाइम्स न्यू रोमन एरियल या आपको जो पता है वो लैंग्वेज यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। कंट्रोल एस और रन करके देखते हैं। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं ऐड टू कार्ट यहाँ पर बटन आ चुका है। ठीक है, तो इसी तरह मुझे सारे बटन बनाने हैं। इसकी जो हाइट है मैं बाद में बढ़ा लूँगा। ओके, तो हाइट आप बढ़ा सकते हैं इसके अंदर ही। मैं हाइट कैसे बढ़ानी है आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप यहाँ पर कहीं पर भी लिख सकते हैं इस बटन फ्रेम के आगे, तो मैं यही से लिख लेता हूँ, हाइट टू कर लेता। ओके, तो मुझे इसी तरह सारे बटन बनाने हैं। तो मैं क्या कर लेता हूँ, कॉपी पेस्ट पेस्ट, कितने बनाने हैं, I think one two three four five six बनाने हैं। देख लेता हूँ सिक्स ही बनाने हैं यहाँ, one two three four five six, okay six बनाने हैं शायद। ये one two three four five और यहाँ पे सिक्स। ओके, तो मुझे क्या करना है, इसके नाम चेंज करने हैं, तो यहाँ पर नाम चेंज करना है। तो सेकंड चाहिए मुझे, second I think generate bill के लिए चाहिए बटन जन, ओके जनरेट बिल कर सकते हैं हम यहाँ पे। ओके, और यहाँ पर भी चेंज करना है हमें इसका नाम यहाँ पे जनरेट, यहाँ पे बिल कर सकते हैं, बी कैपिटल कर लेता हूँ यार, कैप्स लॉक चालू हो चुका है, बिल। ओके, अब मुझे क्या करना है, ये रो सेम होगी मगर इसके आगे होना चाहिए तो कॉलम वन होगा। ओके, तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसे कमेंट कर लो, कंट्रोल एस और यहाँ से रन। एक ही लाइन में होने चाहिए सारे, तो इसलिए हमने क्या करना चाहिए, सिर्फ आपको, आपको सिर्फ यहाँ पर देख सकते हैं, आपको सिर्फ क्या करना है, जो भी आपको कॉलम चेंज करने हैं, रो चेंज नहीं करना है, रो नीचे नहीं लाना है, सिर्फ कॉलम चेंज करने हैं। ओके, तो इसे हटा लो और इसे कमेंट से हटा लो और यहाँ पे मुझे नाम चेंज करने हैं। आई थिंक सेकंड था, सेव के लिए था। ओके, यहाँ पे सही से लिख लो, यहाँ पे आल्ट दबा के मल्टीपल कर्सर सेव सेलेक्ट कर सकते, सेव बिल था। ओके, यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, टू चाहिए। इसकी वीड आप बाद में बढ़ा सकते हैं, इस बटन की बाद में बढ़ाएंगे, बताऊंगा मैं। और यहाँ पर मुझे चेंज करना है और यहाँ पर भी शायद मैं इसे भी हटा लूँ, साथ में नाम लिखेंगे यहाँ पर। और मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, सेव के लिए हो चुका है। अब मुझे चाहिए, देख लेता हूँ यार, सेव बिल, प्रिंट और क्लियर और एग्जिट। ओके, प्रिंट के लिए चाहिए प्रिंट और इसका तीन नंबर, और ये चाहिए मुझे यहाँ पर प्रिंट के बाद क्लियर चाहिए, शायद हमने गलत लिखा है स्पेलिंग, कोई बात नहीं, यहाँ पर गलत लिखा तो भी कोई बात नहीं होती है। और यहाँ पे लिखना है क्लियर और यहाँ पर मुझे लिखना है एग्जिट। ओके, मैं आपको लिखा, लिख के बता रहा हूँ क्योंकि मुझे आपको समझाना है ये एग्जिट, और यहाँ पर एग्जिट किस तरह लिख सकते हैं आप। और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं सारे बटन हमारे बने या नहीं। ओके, तो यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो चुकी है, जो एग्जिट बटन है इसके ऊपर आ चुका है। ठीक है, तो हमने इसका कॉलम चेंज नहीं किया लास्ट में, यहाँ पे चार करना था और यहाँ पर पाई फाइव, कंट्रोल एस और यहाँ से रन। ओके परफेक्ट, तो सारे बटन आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, अब मुझे इसकी विड्थ सेम सेट करनी है, सबकी विड्थ सेम सेट करनी है। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके अंदर हमें कहीं पर भी आप दे सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसके बाद दे देता, आल्ट दबा के सबको सेलेक्ट कर सकते हैं आप, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर कॉमा लगाना है, वेट। ओके, तो वेट आपकी मर्जी से आप सेट कर लीजिए। मैं वेट सेट करता हूँ फिफ्टीन करके देखता हूँ, ओके, कंट्रोल एस, शायद यहाँ पे कुछ देख लेता हूँ मैं। ओके, कुछ नहीं, यहाँ पे एरर जैसी दिख रहा है। कंट्रोल एस और रन। ओके परफेक्ट। तो आप देख सकते हैं सारी की वेट सेम हो चुके हैं, ठीक है। इस तरह हम सेट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं जब मैं यहाँ पे जा रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं दिखा, यहाँ पे बटन जैसी फील नहीं आ रही है, देख रहे हैं आप। जब हम कहीं पर जाते हैं वेबसाइट या किसी के बटन में तो यहाँ पर कर्सर आता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे हटा ले और इससे हम सेलेक्ट करेंगे फिर से यार, और यहाँ पर और यहाँ पर कॉमा लगाएंगे और यहाँ पे लिखना है आपको ओके कर्सर लिखना है। ओके, कर्सर लिखने के बाद आपको इसके अंदर पैरेंथेसिस यानी कि डबल कोट के अंदर यहाँ पे लिखना है हैंड टू। कई तरह के हैंड होते हैं यहाँ पर, आप लिख सकते हैं। कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे रन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ तो आप देख सकते हैं अब बटन वाली फील आ रही है, यहाँ पे हैंड आ रहा है। ओके, तो इस तरह हैंड भी आप दे सकते हैं, कर्सर जैसे कई तरह के हैंड होते हैं, आप दे सकते हैं, आप सर्च कर सकते हैं नेट पर। तो मैंने यहाँ पे हैंड भी दे चुका है। ओके परफेक्ट। तो मुझे क्या चाहिए, आप यहाँ पे एक सर्चिंग के लिए चाहिए और यहाँ पे एक फ्रेम बनाएंगे और इसके अंदर एक फ़ोटो डालेंगे, दो फोटो डालेंगे। तो इसे क्लोज कर लो। तो मैं बता दूँ पहले कि क्या बनाना है। यहाँ पे देख सकते हैं बिल नंबर, इस तरह हमें सर्च बनाना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो चलिए विजुअल स्टूडियो कोड में, और यहाँ पर इस बॉटम फ्रेम के भी ऊपर हमने बिल काउंटर बनाया था, बिल काउंटर के ऊपर इस right frame bill area. Okay, तो आप देख सकते हैं जो राइट फ्रेम हमने बिल एरिया बनाया था इस तरह ये इसके ऊपर बनाना है। मैं थोड़ा सा सिक्वेंसली जाना चाहता हूँ, आपको कन्फ्यूजन ना हो, तो इसलिए मैं इसके ऊपर बनाऊँगा, ठीक है, सर्च के लिए। तो जस्ट हम यहाँ पे कमेंट करते हैं समझने के लिए, सर्च। ओके, और यहाँ पर हमें क्या चाहिए, एक फ्रेम चाहिए। ओके, फ्रेम के लिए हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं जहाँ पर हमने फ्रेम बनाया था, कई तरह के फ्रेम बनाए थे हमने। यहाँ पर बटन वाला फ्रेम कॉपी करते हैं और जहाँ पर सर्च वाला बनाया था इस पर पेस्ट कर देते हैं और इसका नाम चेंज कर लेते हैं, यहाँ पे सर्च। ओके, और ये मुझे बनाना है मेन फ्रेम के अंदर, यहाँ पे मेन फ्रेम। ओके, अब मुझे क्या करना है, इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं हम। इसको मुझे एक्स एक्सिस जो है वन ज़ीरो टू ज़ीरो आपको दिखाओ यहाँ पर, ये जो है इसके आगे होना चाहिए, क्योंकि ये जो हम होल जो फ्रेम बनाया था हमने मेन, इसके ऊपर ही बना रहे हैं हम। ये ये जो चीज़ें हम एक फ्रेम बना के ये बिल नंबर, लेबल और जो एंट्री फील और ये बटन इसके अंदर डालेंगे। इसलिए जो ये जो मेन फ्रेम है इसके आगे होना चाहिए, तो इसकी जो विड्थ है हम सेट कर रहे हैं। ओके, वन ट्वेंटी कर लिया है और वाई जो है वाई कर लेते हैं हम टेन कर लेते हैं, टेन ही था आई थिंक। और यहाँ पे मुझे यहाँ पे इसकी वीट और हाइट सेट करनी है, ओके, सर्च के लिए। तो सिंपल आपको वेट सेट करनी है, वेट सेट कर सकते हैं आप जितनी चाहिए और जितनी चाहिए नहीं, हिसाब से रख लीजिए। हाइट कम करनी होगी, आई थिंक हाइट की स्पेलिंग ओके फोर्टी कर लेता हूँ। और यहाँ पे कंट्रोल एस देखते हैं, आई थिंक फ्रेम नहीं दिखाई देगा क्योंकि हमने कलर वाइट दिया है इसका, तो इसलिए यहाँ पे नहीं दिखाएगा। अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, नीचे आऊँगा और इसके अंदर डालेंगे हम कुछ, क्या चाहिए मुझे, फर्स्ट, फर्स्ट चाहिए, इसके अंदर मुझे फर्स्ट चाहिए, लेबल चाहिए। ओके, तो सर्च बिल नंबर के लिए चाहिए लेबल, तो सिंपल मैं क्या कर लेता हूँ, लेबल के लिए ये इस कहीं से लेबल उठा लेता हूँ, कॉपी, ये इसे लेबल उठा लिया मैंने, पेस्ट कर लिया और मुझे इसका चेंज करना है नाम, लेबल मुझे बिल के लिए चाहिए। ओके, बिल के लिए, और ये होगा सर्च के अंदर, सर्च फ्रेम के अंदर। ओके, इसकी वेट और हाइट सेट कर सकते हैं आप अपनी मर्जी से, ठीक है। और इसका नाम चेंज करेंगे हम bill number, I think number. Okay, और इसकी जो मुझे बॉर्डर नहीं चाहिए इतनी, आई थिंक मैं बॉर्डर हटा ही लूँ, इसे मुझे बॉर्डर नहीं ये चाहिए। और यहाँ पर मैं इसका वाइट, आप यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, बैकग्राउंड, बैकग्राउंड मुझे रेड चाहिए। और यहाँ पे फॉरग्राउंड कलर भी देता हूँ, फॉरग्राउंड कलर मुझे चाहिए वाइट। ओके, और ये जीरो जीरो वाइट, और इसकी पैडिंग जो है मुझे पैड नहीं चाहिए, इसके पैड कर लेता हूँ, फिर भी पैड एक्स वन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे पैड वाई के लिए मुझे नहीं चाहिए। ओके, कंट्रोल एस, और इसे रन करके देखते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं बिल नंबर आ चुका है इस फ्रेम के अंदर, जो हमने यहाँ पर एक फ्रेम बनाया, क्योंकि इसका कलर बैकग्राउंड में हमने वाइट कर लिया इसलिए यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। ओके, तो ये सही से यहाँ पे सही से है, एक फ्रेम है, फ्रेम के अंदर हम ये चीज़ें डाल रहे हैं। ओके, तो इस फ्रेम को थोड़ा सा हम नीचे लेंगे, फिफ्टीन करके देखता हूँ क्योंकि थोड़ा सा ऊपर दिख रहा था। ओके, अब सही है, इसे हटा लो। मुझे इसके अन-, उसके बाद एक एंट्री फील्ड चाहिए। एंट्री फील्ड के लिए हम यहाँ पर, यहाँ से एक एंट्री फील्ड उठाएंगे, यहाँ पर कॉपी, और यहाँ पे हमें क्या करना है, पेस्ट करना है। एंट्री फील्ड के लिए हम चेंज करेंगे, यहाँ पर टैक्स टेक्स्ट एंट्री कर देंगे। ओके, यहाँ पे हम यहाँ पे एंट्री हो सकती है, दोबारा हम एंट्री नहीं डालेंगे। और यहाँ पे सर्च भी करेंगे क्योंकि कई तरह के सेम सेम नाम हो जाने से हमें दिक्कत हो जाती है समझने में। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सर्च के अंदर आना चाहिए, सर्च फ्रेम के अंदर। ओके, इसकी जो ओके एरियल, देन इसकी वेट और जो कॉलम है हमें ज़ीरो रो होगा, आगे जाएगा। और ये पैड एक्स मुझे इतनी नहीं चाहिए, आई थिंक टू कर लेता, और पैड वाई तो चाहिए ही नहीं मुझे। कंट्रोल एस और यहाँ से रन। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एंट्री फिल आ चुके हैं। इसके आगे मुझे क्या बनाना है, अब बटन बनाना है सर्च के लिए। बटन तो हमने अभी अभी बनाए थे, इसी में से एक कॉपी करेंगे बटन, कॉपी ऊपर जाना है जहाँ पर हमने सर्च वाला बनाया था, यहाँ पर सिंपल आपको पेस्ट करना है। इसका नाम चेंज करेंगे हम बटन सर्च के लिए। ओके, तो यहाँ पर ये मुझे चाहिए किसके अंदर, सर्च के। तो यहाँ पर मुझे क्या करना था, सर्च करना था, यहाँ पे सर्च फ्रेम के अंदर आना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर मुझे क्या चेंजेस करना है, इसकी जो हाइट मुझे नहीं चाहिए, हाइट इसके हिसाब से सेट हो जाए सर्च के, सर्च। ओके, और यहाँ पर मुझे चेंज करना था फोरग्राउंड बैकग्राउंड, तो यहाँ पर मुझे कर्सर तो चाहिए, इसकी वेट हो जाए फिफ्टीन। और यहाँ पे मुझे कॉलम चाहिए, आप ऊपर कल कॉलम देख सकते हैं वन है, ये टू आगे आना चाहिए। कंट्रोल एस रन करके देखते, इसे बाद में एडजस्ट करेंगे हम कुछ। ओके, तो यहाँ पर बहुत बड़ा बटन आ चुका है ये, तो इसकी मुझे क्या करना है, टेन कर लेता और यहाँ पे देखते हैं हम फिर से। ओके परफेक्ट, तो आप देख सकते हैं तो यहाँ पे बिल्कुल सही से आ आ चुका है, यहाँ पे सटीक आ चुका है। ठीक है, तो हमने बना लिया ये। ठीक है, परफेक्ट। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मिडल में यह फ्रेम बनाना है, इसके अंदर दो इमेजेस डालने हैं। ठीक है, यही काम बाकी हो चुका है। फिर हमारी यूआई डिज़ाइन हो हो जाएँगे यूजर इंटरफेस, तो इसे क्लोज करेंगे। तो मिडल फ्रेम बनाने के लिए हमें क्या करना है, हम ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर यहाँ पर सर्च के भी ऊपर, तो यहाँ पे तो प्रोडक्ट लेबल फ्रेम जो है हमारे, इसके नीचे बनाना है हमें मिडल फ्रेम। तो नीचे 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 और इस सर्च के ऊपर आप कहीं पर भी बना सकते हैं विंडो पर, मैं जस्ट सीक्वेंसली आपको लेना चाहता हूँ, आपको समझने में आसानी हो। ठीक है, आप कहीं पर भी बनाइए, आप नीचे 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 बना सकते हैं कहीं पर भी, बस आपको पता होना चाहिए आपने कहाँ पर बनाया कि कौन सी चीज़ है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको सीक्वेंसली लेना चाहता हूँ, इसलिए बनाया बना रहा हूँ मैं। प्रोडक्ट लेबल फ्रेम हमने ऊपर जो बनाया था ये वाला प्रोडक्ट लेबल फ्रेम ये, ओके, तो ये जो बनाया था हमने इसके ऊपर ये बनाना है, यानी कि नीचे बनाना है। ठीक है, इस फ्रेम के अंदर दो इमेजेस डालने हैं, इसलिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। और यहाँ पे जाएंगे शायद सब कैटेगरी प्राइसेस और यहाँ पर। तो यहाँ पे जस्ट मैं मिडल फ्रेम नाम रख देता हूँ, कमेंट कर लेता हूँ, ठीक है। मिडल फ्रेम नाम से जस्ट कमेंट, हमें पता होना चाहिए जो हमें, हम चीज़ें लिख रहे हैं वो हमें सिर्फ पता होना चाहिए बाद में, बस। तो यहाँ पर हम मिडल फ्रेम बनाएंगे। मिडल फ्रेम बनाने के लिए सिंपल आपको मिडल लिखना है, मिडल फ्रेम, जस्ट आप कुछ भी नाम रख सकते हैं। देन यहाँ पे मैं फ्रेम का नाम रख देता हूँ फ्रेम, ओके। तो यहाँ पे जस्ट फ्रेम, और ये फ्रेम हमें सेल्फ डॉट रूट के अंदर बनाना है, self dot root, okay. Then हम क्या करेंगे, इस फ्रेम की थोड़ी सी बॉर्डर भी दे देते हैं, हमें दिखे ये बॉर्डर, बॉर्डर की मदद से हमें दिख जाती है अच्छी तरह। देन इस मिडल फ्रेम को, ओके, तो हम क्या करेंगे, प्लेस करेंगे। प्लेस करना हमें सेल्फ डॉट रूट के अंदर, ओके। तो हम इसकी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दे देते हैं, थोड़ा सा एक्स एक्सिस डिस्टेंस हो जाए टेन, टेन के, और वाई जो है थोड़ा सा नीचे आ जाए, जो हमने ऊपर प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बनाया था, प्रोडक्ट लेबल, इसके नीचे आना चाहिए। तो 150 कर लेता, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे, ओके मैं ऊपर ले लेना चाहता हूँ। इसकी जो वीट है यहाँ पे 140 है, तो इसके नीचे आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन रखते हुए 150 कर लिया है। देन मैं नीचे क्या करूँगा, इसकी वीट और हाइट दे देता हूँ, वेट तो वीट दे सकते हैं आप यहाँ पर, यहाँ पे मैं दे देता हूँ 980 और यहाँ पे मुझे हाइट देनी है, ओके। तो ओके, तो यहाँ पे हाइट, तो हाइट देंगे हम, हाइट यहाँ पर 340 कर लेता हूँ, ओके। तो कंट्रोल एस करके रन करके देखते हैं हम, ओके। तो यहाँ पर जो हमारी फ्रेम है यहाँ पर आ चुके हैं, मगर आप देख सकते हैं हमने एक गलती की है, मुझे मेन फ्रेम के ऊपर बनाना था और हमने self root, self dot root के अंदर बना लिया। तो इसे क्लोज करेंगे हम, तो हम ये गलती हम चेंज कर लेते हैं। तो मुझे यहाँ पर चेंज करना है, सिर्फ सेल्फ डॉट रूट की जगह मुझे क्या करना है, मेन फ्रेम पर लिखना है, ठीक है। यहाँ पे जो हमने मेन फ्रेम लिखा था ऊपर, कंट्रोल एस और यहाँ से रन, ओके। तो परफेक्ट, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे फ्रेम आ चुके हैं, ठीक। मुझे क्या करना है, इस लेबल पर, लेबल पर मुझे दो इमेजेस डालने हैं, तो मैं जल्दी से डाल लेता हूँ, इसे क्लोज कर लो। तो यहाँ पर नीचे मैं दो इमेजेस डालने के लिए सिंपल क्या करता हूँ, ऊपर से, ऊपर जो हमने लेबल यानी कि इमेजेस डाले हुए हैं उसी को कॉपी करेंगे हम। तो यही से कॉपी कर लेता हूँ मैं दो इमेजेस का पाथ कॉपी। मुझे नीचे जाना है जहाँ पर हमने बनाया मिडल फ्रेम, सिंपल यहाँ पर आपको क्या करना है, पेस्ट करना है, ओके। तो इसे सही से लगा लो। पेस्ट करके मुझे क्या करना है, यहाँ पर सिर्फ चेंज करने हैं इमेजेस के नाम। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट चेंज कर लेता हूँ जो इमेजेस के वेरिएबल्स है, इसे चेंज करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो एक ही इमेज पर यहाँ पे बार बार एक ही इमेज पर शो करेंगे, ठीक है। इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, मैं ट्वेल्व कर रहा हूँ। और यहाँ पर भी मुझे क्या चेंज करना है, तो यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ मैं, ओके।
यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पे अल्ट दबा के मल्टीपल कर्सर सेलेक्ट कर सकते हैं आप, और यहाँ पर तो यहाँ पे थर्टीन कर लेता हूँ, ठीक है। और मुझे एक चेंजेस करना है, ये जो इमेजेस है हमारे सेल्फ डॉट रूट के अंदर है, तो मुझे इसको चेंज करना है किसके अंदर, मिडल फ्रेम के अंदर, just middle frame. Okay perfect. तो अब मुझे क्या करना है, इसकी विड्थ और हाइट भी सेट करनी है जो हमारी विंडो है उसके हिसाब से, यानी कि आपकी जो फ्रेम बनाई है आपने उसी के हिसाब से बनाना है। तो फर्स्ट मैं विड्थ सेट कर लेता हूँ, सबकी सेम होनी चाहिए। तो विड्थ मैं 490 कर लेता हूँ क्योंकि हमने जो किया है 980, तो इसके हिसाब से ये सही है। देन मुझे क्या करना है, ये जो एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस से स्टार्ट होगी इसकी हाइट मैं चेंज कर लेता हूँ, हाइट मैं कर लेता हूँ, आपके हिसाब से आप हाइट बना सकते हैं। 340 करना है मुझे, तो यहाँ पर भी 340 होगी, यहाँ पर भी 340, यहाँ पर भी और यहाँ पर 340। ओके, अब मुझे क्या करना है, तो यहाँ पे देख लेता हूँ मुझे, हाँ ओके, तो हमने तो वीट और हाइट भी सेट कर ली। अब ये जो इमेज है इसकी जो वीट है 490 है, तो ये जो दूसरी इमेज आनी चाहिए 490 से आनी चाहिए, तो हमने यहाँ पर भी कर लिया है 149। ओके, कंट्रोल एस करेंगे, रन करके देखते हैं। तो शायद यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो चुके हैं, यहाँ पे कुछ image no attribute photo image three, तो हमने यहाँ पर शायद यहाँ पर नहीं लिखा है थर्टी। ओके, तो हमने सभी जगह लिखा था मगर यहाँ पर नहीं लिखा था, तो यहाँ पर लिखा था। ओके, कंट्रोल एस फिर से रन करेंगे। तो ये छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती है, आपको ध्यान रखना ही है। ओके परफेक्ट, तो आप देख सकते हैं ये दोनों इमेज आ चुके हैं। हमें इन इमेजेस को चेंज करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर गुड करेंगे और जो दूसरी इमेज थी हमारी शायद मॉल वाली थी, कंट्रोल एस और यहाँ से रन। ओके परफेक्ट, तो यहाँ पर देखिए दोनों इमेजेस आ चुके हैं और ये सटीक से यहाँ पर जो हमारी फ्रेम बनी हुई है इस फ्रेम के अंदर सटीक से बन चुकी है, ठीक है। तो परफेक्ट, तो परफेक्टली हमने जो यूज़र इंटरफेस है इस project का हमने बना लिया है। अब हमें इन फंक्शन पर काम करना है, इस बटन की फंक्शनैलिटी पर, add to cart, generate bill, save bill, print, clear, तो ये सारी जो बटन है इसकी फंक्शनैलिटी पर काम करना है। तो मेरे हिसाब से ये वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम ये सारी फंक्शनैलिटी पर काम करेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में इस combo box की फंक्शनैलिटी पर काम करेंगे और ये जो depending combo box है इसको बनाने में बहुत मज़ा आने वाला है और ये सारी सिंपल चीज़ें हैं, सिंपल सा लॉजिक है, हम बनाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्दी से बनाऊंगा। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, सी यू सून।